हेलो एवरीवन, मैं नीलम तिवारी आप सभी का Magnet Brains में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री अवेलेबल करवाए जाते हैं। और ऐसा नहीं है कि आपको स्टार्टिंग के दो वीडियोस देखने के बाद में आपसे कोई सब्सक्रिप्शन चार्ज मांगा जाए या आपको कुछ पे करना पड़े, बिल्कुल नहीं है। एन टी एस ई हो, ओलंपियाड हो, हिंदी मीडियम चैनल भी शुरू हो चुका है Magnet Brains का, जिसमें हिंदी मीडियम के बच्चे आराम से पढ़ाई कर सकते हैं। तो कोई भी चीज़ हो, चाहे ऐप डाउनलोड करना हो, वेबसाइट पे जाना हो, Magnet Brains चैनल बच्चों के लिए बिल्कुल फ्री एजुकेशन देता है। ठीक है, तो जैसा कि अब टेस्ट पेपर हम Magnet Brains के सीरीज़ में शुरू कर रहे हैं, कक्षा छठवीं Sanskrit का, और चतुर्दश पाठ है जो ahh aah cha. अच्छा, ahh aah cha का अर्थ क्या है? अह का अर्थ होता है ओह और च का अर्थ हुआ और, आह जो हमारी वही कभी जब कुछ हमें तकलीफ होती है या पीड़ा होती है तब हमारे मुंह से जो आवाज़ निकलती है वो कहती है ओह आह। तो ये जो पीड़ादायक कष्टदायक जो शब्द होते हैं उसके बारे में ये कहानी है। अच्छा, जबकि हम अब इसका इसका टेस्ट पेपर आपको सॉल्व करवाएं उसके पहले थोड़ी सी अपन कहानी को देख लेते हैं कि इस कहानी में हुआ क्या है, जिससे कि जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपको कठिनाई नहीं होगी करने में। तो भाई ये एक कहानी किसकी है? एक स्वामी और एक लड़के की है। एक लड़के का नाम क्या होता है? अजीज नाम होता है उसका, और वो किसी स्वामी के यहाँ पे, किसी सेठ के यहाँ पे काम करता था। अब एक बार अजीज को किसकी अवकाश की ज़रूरत पड़ी उसको, है ना, उसको छुट्टी की ज़रूरत थी। तो उसने कहा कि मुझे घर जाने के लिए अवकाश चाहिए। तो स्वामी सोचता है कि अजीज जैसा परिश्रमी कोई दूसरा तो है नहीं, तो मुझको इसको छुट्टी का भी और वेतन का दोनों का पूरा धन देना पड़ेगा। तो वो एक युक्ति लगाता है और स्वामी अजीज को कहता है कि मैं तुम्हें छुट्टी का भी धन दूंगा और वेतन का भी धन दूंगा, लेकिन तुम्हें मेरे लिए दो चीज़ें लेके आओ तो फिर मैं दूंगा। तो वो कहेगा कौन सी चीज़ें हैं? अब स्वामी स्वामी जो कहेगा वो कहेगा दो चीज़ें लेके आओ, एक ओह और एक आह। अब ये दो चीज़ें लेके आओ। अब अजीज ने कहा ठीक है। अजीज निकलता है, वो भाई आकाश की ओर देखता है, चारों ओर घूमता है, लोगों से पूछता है, धरती से प्रार्थना करता है, आकाश से पूछता है, सब जगह करता है और वो मन में ठान लेता है कि मुझे मेरे मुझे अवकाश का धन है वो बिल्कुल प्राप्त नहीं होगा, मैंने इतना परिश्रम किया है उसका जो अब मैं अवकाश लूँगा तो उसका धन मुझको प्राप्त नहीं होगा, ऐसा सोच लेता है। तब उसको एक वृद्धा स्त्री मिलती है और वो वृद्धा स्त्री से कहती है कि क्या बात है। तो अजीज उसको अपनी सारी व्यथा सुना देगा, सारी जो परेशानी है वो सुना देता है।
तो वृद्धा एक युक्ति लगा के कहती हैं कि मैं तुमको एक पेटी दे रही हूँ, ये ले जाओ, और इसमें दो छोटे छोटे पात्र हैं, तुम मत खोलना, ये किसको अपने सेठ को ले जाके दो और उसको कहना कि इनको खोलो। तो अजीज एक पेटी को लेके जाता है और उसको दे देता है। तो उस पेटी को जैसे वो धीरे धीरे खोलता है तो उसमें क्या होता है, दो दो क्या होते हैं, मन दो छोटी छोटी मंजूषाएं होती हैं, दो छोटे छोटे पात्र होते हैं। मंजूषा पेटी हो जाती है, पात्र छोटे छोटे से होते हैं। तो पहले वाले जैसे ही पात्र को वो खोलता है तो उसमें से एक मक्खी निकलती है, मधुमक्खी, जो उसके हाथ में काट लेती है। कहाँ काटती है? हाथ पर काट लेती है। तो उसके मुंह में से निकलता है ओह। अब इसके बाद उसने दूसरी अपनी मंजूषा को, दूसरे वाले लघु पात्र को खोला तो उसमें से फिर एक मक्खी निकली और उसने उसके सिर पे काट लिया। तो उसके स्वामी के मुंह में से निकला कि ओह आह, तो दोनों चीज़ें उसकी निकल आई। तो अजीज तो भाई सफल हो गया क्योंकि उसने स्वामी को दोनों ही चीज़ें दे दी, एक मधुमक्खी ने काट लिया उसके हाथ पर, एक ने काट लिया उसके सिर पे, है ना। तो इस तरह से स्वामी जो होता है उसको दोनों चीज़ें भी मिल गई और अजीज को पूरा धन भी देना पड़ा। अब धन भी दिया मधुमक्खियों के काटने के बाद में, तो एक तरह से एक स्वामी को सबक भी मिल गया कि लो भाई तुम्हें ज़्यादा लालच था कि उसको धन ना देना पड़े, तो उसने युक्ति ऐसी लगाई तो उसको सारा धन देना पड़ा, ठीक है ना। तो इस तरह से <laughs> स्वामी उसको पूरा धन देता है। तो यही पूरी कहानी थी इसमें। अब जैसा कि टेस्ट पेपर में प्रश्न दिए हुए हैं, अब उनको हम हल करवा रहे हैं, तो जब तक अगर हम कहानी का थोड़ा बहुत आपको ये समझा नहीं समझाते तो आप उन उत्तर को उनसे क्या तालमेल नहीं बिठा पाते। जैसे लिखा हुआ है, पहला हम प्रश्न पढ़ लेते हैं, बहुविकल्पीय प्रश्न है ये। जैसे बहुविकल्प का मतलब होता है, देखिए बच्चे समझा कीजिए आप लोग कि बहु का मतलब होता है बहुत, और विकल्प, विकल्प यानी आपको कैसे बोले, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, कई तरह के शब्द मिले जिनमें से एक आप छांट सकते हो, ऑप्शंस जिसको आप कहते हो इंग्लिश में। बहुविकल्पीय यानी बहुत प्रकार के जिसमें विकल्प हो, बहुत से विकल्प दिए हुए हों, ऐसे प्रश्न, यानी प्रश्न दे दिया और उसके उत्तर बहुविकल्प में दे दिए, यानी विकल्प में दे दिए कि कोई भी एक चुन लो और आपका सही हो जाएगा। तो यहाँ पर भी यही लिखा है। तो प्रश्न है उचितेन विकल्पेन, यानी उचित विकल्प के द्वारा। अब देखिए उचितेन शब्द में भी तृतीया लगी है, के द्वारा का अर्थ निकल रहा है, विकल्पेन में भी तृतीया लगी है, के द्वारा का अर्थ निकल रहा है ना। देखिए शब्द रूप की विभक्तियां साथ साथ में पढ़ते जाइए, अर्थ निकालना सही हो जाएगा आपके लिए। आप एक आज पता है सुबह जब हम आ रहे थे तब हमने अपने मन की बात ऐसी सोची कि जब हम भी सिक्स क्लास में आप लोगों की तरह थे, six seven eight nine tenth में हम भी हमने भी Sanskrit को पढ़ा, तो उस समय भी पता किसी ने कभी भी आ, याद बस ऐसे करवा दिया कि ये कह दिया बालकः, कह दिया बालकः, ये नहीं बताया कि बालक में ये विसर्ग लगने से क्या परिवर्तन हो रहा है। तो भाई अब हम इसीलिए आपको छठवीं से ही आपको ये सारी चीज़ें बता रहे हैं, हमें नहीं इंतज़ार करवाना है कि आप बड़ी क्लास में पहुँचें तब उनका अर्थ जान पाए। अब सिक्स क्लास में है, आप समझ सकते हो, ये हमें पता है। जब मैथ समझ लेते हो, हिंदी समझ में आती है, इंग्लिश समझ में आती है, तो संस्कृत क्यों नहीं समझ पाओगे, सब समझ पाओगे। बशर्ते ये है कि कोई बता दे, बताए नहीं तो फिर बच्चे कैसे समझेंगे, है ना। तो भाई ये जो विभक्तियां होती हैं ना, ये क्या करती हैं कि उस शब्द में कुछ ना कुछ चिन्ह को जोड़ देती हैं, किसी ना किसी विभक्ति चिन्ह को जोड़ देती हैं। इनके चिन्ह क्या होते हैं, जैसे प्रथमा विभक्ति जो होती है वो कर्ता कारक के लिए बनाई जाती है, और कर्ता के साथ साथ संज्ञा को दर्शाने के लिए भी, अगर किसी का नाम हमें बताना है तब भी हम प्रथमा विभक्ति वाले रूपों का प्रयोग करते हैं। और ये विसर्ग क्या करता है, या तो इसका केवल नाम बताएंगे, हम कहेंगे यह बालक है तो कहेंगे एषः बालकः, ठीक है, जैसा अपन शुरुआत से पहले पाठ से पढ़ते हुए आ रहे थे। ये दोनों बालक हैं तो कहेंगे एतौ बालकौ, दो बहुत सारे लड़के हैं तो कहेंगे एते बालकः, ऐसे हम कहते हैं, ठीक है ना। यह शब्द का प्रयोग बालक के अनुसार कर लेते हैं। और साथ साथ में ये बालक, ये जो ने का चिन्ह है, ये प्रथमा विभक्ति में ये जो विसर्ग जुड़ रहा है, ये जो औ की मात्रा जुड़ रही है, यहाँ पे ये बड़े आ की मात्रा जोड़ी जा रही है बहुवचन में और विसर्ग लगाया जा रहा है। तो ये कर क्या रहे हैं, ये इस बालक को एक तो इसको संज्ञा के रूप में भी बता रहे हैं, और दूसरा अगर हमें कभी सिर्फ उसको नाम बताना हो, वो काम, भाई कर्ता कब बनता है कोई व्यक्ति, जब वो कोई काम करता है, और कब का, काम नहीं कर रहा होगा तो उसका नाम क्या कहलाएगा, संज्ञा कहलाएगा। संज्ञा मतलब नाम। किसी का नाम अकेला बताना हो तब भी हम प्रथमा विभक्ति का ही प्रयोग करते हैं, बिना विभक्ति के हम संस्कृत का प्रयोग नहीं करते हैं, ठीक है ना। कि संस्कृत के किसी भी शब्द को हम बिना विभक्ति के प्रयोग नहीं करते हैं, जब हम वाक्य में उसका प्रयोग कर रहे होंगे तब, समझ रहे हैं। ऐसे बालक कह दिया कोई बात नहीं है, लेकिन अगर आप उसको किसी वाक्य में प्रयोग कर रहे हैं तो आप बालकः ही बोलेंगे उसको, ठीक है। बालकः, बालकौ, बालकाः, यानी लड़का है, दो लड़के हैं, बहुत सारे लड़के हैं, ठीक है ना। अच्छा, ऐसे ही अब द्वितीय विभक्ति, द्वितीय विभक्ति क्या करती है, द्वितीय विभक्ति कहा हमने बालकम, तो ये जो माँ हलंत है, भाई माँ हलंत ने आके क्या कर लिया, बोले उस बालक में द्वितीय विभक्ति का चिन्ह होता है को, और क्यों होता है, क्योंकि कर्मणि द्वितीय, कर्म कारक का ये चिन्ह होता है द्वितीय, कर्म कारक का चिन्ह होता है को, जो द्वितीय विभक्ति से दर्शाया जाता है। कर्म क्या होता है, कर्तुरीप्सित तमम कर्म, यानी कर्ता का जो प्रिय होता है उसको कर्म कहते हैं। कैसा प्रिय, बोले पीने के द्वारा जो पीना चाह रहे हो वो कर्म हो गया। बोले चाय को पीना चाह रहे हैं। देखने के द्वारा किसको देखना चाह रहे हैं, बोले हम हम तो टीवी देखना चाह रहे हैं, हम तो वीडियो देखना चाह रहे हैं, हम तो लड़की को देखना चाह रहे हैं, कोई कह रहा मैं तो फूल देखना चाह रहा है, कोई कह रहा हम चित्र देखना चाह रहे हैं, कोई कह रहा हम किताब देखना चाह रहे हैं। वो दुनिया की कोई भी चीज़ देखना चाह रहे हो तो वो देखने के तो कुछ क्रिया के द्वारा जिसको चाह रहे हो वो कर्म है। कर्म को संस्कृत में दर्शाने के लिए द्वितीय विभक्ति लगाई जाती है। मैं विद्यालय को जा रहा हूँ तो विद्यालय, मैं विद्यालय को जा रहा हूँ तो विद्यालय गच्छामि।
ठीक है ना। मैं पुस्तक को पढ़ रहा हूँ, अहम पुस्तकम पठामि, तो पुस्तक पुस्तकम बन गई। मैं फल को खा रहा हूँ, अहम फलम खादामि, मैं फल को खा रहा हूँ, ठीक है ना। तो भाई हमने देखा कि कर्म में यानी को का अर्थ जोड़ने के लिए, कर्म को बनाने के लिए किसी वाक्य में हम द्वितीय विभक्ति का प्रयोग करते हैं। तो ऐसे ही ये हमारी तृतीया विभक्ति आई। तृतीया विभक्ति भाई जहां जुड़ी होगी वहां पे क्या अर्थ निकल आएगा, जैसे बालक शब्द बन जाता है बालकेन, हर एक शब्द के अलग अलग अपने रूप बनते हैं, है ना। ये तो अकारांत बालक कैसा है, अकारांत पुल्लिंग शब्द है, तो अकारांत पुल्लिंग कितने जो भी शब्द आपको मिलेंगे सब बालक जैसे ही रूप जैसे बनेंगे। तो अकेला बालक का याद कर लीजिए तो फिर चाहे आपके सामने अश्व हो, गज हो, शिक्षक हो, कोई भी हो जिसका अ से अंत हो रहा हो, जिस शब्द का छोटे अ से अंत हो रहा होगा उसके सबके रूप ऐसे ही बनेंगे। उनमें को का अर्थ जोड़ने के लिए आप ऐसे ही माँ हलंत लगाएंगे। अकेला उसका नाम बताने के लिए, उसको कर्ता बनाने के लिए आपको विसर्ग ही लगाना है। तृतीया विभक्ति में उसमें आपको एन ही लगाना है, ठीक है ना। चतुर्थी विभक्ति में आप कैसे रूप बनाते हैं, चतुर्थी विभक्ति में बन जाता है बालकाय। अब भाई बालकाय जो होता है अभी आएगा ना, क्योंकि ये शब्द आएंगे बालकाय तो आएगा अजीजाय, तो अर्थ होगा कि अजीज के लिए, क्या हो जाएगा, अजीज के लिए, ठीक है ना। क्यों चतुर्थी विभक्ति क्या करती है, उस शब्द में, यानी ये जो बालक शब्द है उसमें जो जो आय लग गया है वो क्या करेगा, उसमें के लिए का अर्थ जोड़ देगा। तृतीया है तो के द्वारा का अर्थ जुड़ जाएगा या फिर से का अर्थ जुड़ जाएगा आप, ठीक है ना। तो भाई ऐसे हमारी हर एक विभक्ति किसी ना किसी अर्थ को जोड़ देती है। पंचमी विभक्ति आप जरा, हम तभी बार बार कहते हैं कि शब्द रूप आप देख लीजिए, शब्द रूप पढ़ लीजिए। पंचमी विभक्ति में बनना है बालकात, है ना, ये लिखा है बालकात लिखा है, तो पंचमी विभक्ति का से यानी अलग होने वाला से का अर्थ बालक में आत जुड़ने से लग गया, अर्थ निकलेगा बालक से। फिर षष्ठी का स्या लग गया, ये षष्ठी का या स्या लग गया, हमने लिख दिया बालकस्य, तो क्या निकलेगा, बोले स्या लग जाने से षष्ठी के का की के या रारी रे का अर्थ उसमें जुड़ जाता है, तो कहेंगे बालक का, बालक की या बालक के। और सप्तमी विभक्ति क्या करती है, किसी भी शब्द में मैं और पर का अर्थ जोड़ देती है। जैसे कि हमने बालक को मैं सप्तमी विभक्ति में रूप बनता है बालके, तो इस एक ही मात्रा ने क्या किया, बालक शब्द में मैं या पर को जोड़ दिया, अर्थ हो जाएगा बालक में या बालक पर, ठीक है। अब ये इसलिए बता रहे हैं क्योंकि अब ये हम जो अब पढ़ेंगे ना तो आपको एक एक अर्थ बोलते जाएंगे तो समझिएगा कि हमने बोला, जैसे अभी हमने कहा उचितेन विकल्पेन, यानी देखिए अकारांत शब्द है, एन एन लगा हुआ है अकारांत, अच्छा अकारांत पुल्लिंग और नपुंसकलिंग, अकारांत पुल्लिंग और नपुंसकलिंग, क्योंकि विकल्प शब्द कैसा हो रहा है हमारा, विकल्प कैसा हो रहा है, विकल्प शब्द आपको पुल्लिंग लगे नपुंसकलिंग लगे, बोले फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि तृतीया से सप्तमी तक के अगर प्रथमा और द्वितीया को छोड़ दिया जाए नपुंसकलिंग और पुल्लिंग के, बस यही अलग होते हैं, बाकी तृतीया से सप्तमी तक अकारांत चाहे पुल्लिंग हो या नपुंसकलिंग हो, एक जैसे रूप बने हैं। तो जैसे बालक बन गया बालकिन, तो विकल्प बन गया विकल्पिन। अब कैसे विकल्प में बोले उचित विकल्प के द्वारा, तो उचित शब्द क्या बन रही थी, विकल्प की विशेषता बन रही थी। तो विशेषण और विशेष हमने कई बार बताया है कि जिस शब्द, जो शब्द किसी की विशेषता बता रहा है, क्वालिटी को बता रहा है, तो जिस शब्द की विशेषता बताई जा रही है उसको विशेष कहते हैं। जैसे कहें कृष्ण अश्व, तो कृष्ण अश्व, तो कहेंगे कृष्ण अश्व, क्या नहीं अश्व की विशेषता है कि वो काला है, श्वेत अश्व, समझ में आएगा कि सफेद घोड़ा है। तो भाई अश्व में अगर हम प्रथमा विभक्ति लगाएंगे, कहेंगे अश्व, तो श्वेत उसकी जो विशेषता है वो भी बन जाएगी श्वेत। दो घोड़े हैं, लिखा प्रथमा विभक्ति का द्विवचन रूप बनाया हमने, कहा अश्वौ, तो श्वेत भी बनेगा श्वेतौ, श्वेतौ अश्वौ, ठीक है। अब वही श्वेत घोड़े सफेद बहुत सारे हैं, दो से अधिक हैं, तो हम कहेंगे अश्वाह, तो हो जाएगा श्वेताह अश्वाह, समझ रहे हैं। अर्थात कोई भी शब्द की जो दूसरा शब्द विशेषता बताता है तो उसमें भी समान विभक्ति ही लगती है। जैसे कहा विकल्प के द्वारा, बोले कैसे विकल्प के द्वारा, बोले उचित विकल्प के द्वारा, तो उचित शब्द में भी तृतीया विभक्ति लगी है। उचितेन विकल्पेन। अब ध्यान कीजिएगा, अब जब भी पाठ पढ़े ना तो ध्यान कीजिएगा कि दो एक जैसे समान विभक्ति के शब्द आ रहे हैं, तो एक बार गौर करके देखिएगा कि देखिए ये एक दूसरे की विशेषता तो नहीं बता रहे हैं, एक शब्द दूसरे की विशेषता तो नहीं बता रहा है, तभी इनमें समान विभक्ति आई है। तो कह रहे हैं उचितिन विकल्पिन, उचित विकल्प के द्वारा रिक्त स्थानानि पूरयत, रिक्त स्थानों को पूर्ण कीजिए, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। तो अब कहा यहाँ पे पहला लिखा है सहसा यानी अचानक, ये एक अव्यय है। जहां पे हम बोले अव्यय, समझ जाना कि ये ऐसा शब्द है जो जिसका जिसमें कोई विभक्ति चिन्ह नहीं लगेगा, ना इसमें क्रिया का चिन्ह होगा, ये अव्यय है, ये अपने मूल रूप में रहेगा। सहसा यानी अचानक। अब सहसा अचानक बिजली गिरी, अचानक लड़का दौड़ा, अचानक पत्ते गिरे, अचानक पेड़ हिला, तो अचानक शब्द तो अचानक ही है, पेड़ पत्ते कुछ भी हो जाए कोई फर्क नहीं पड़ता। सहसा यानी अचानक, एका एक निर्गच्छति निकलती है, एक निकलती है। अब निर्गच्छति यानी निर यानी बाहर की ओर निकलना, बाहर निकलती है तो कौन निकलती है, सहसा एका। अब एका शब्द देखिए, एक अभी हमने जब पिछले पाठ में हमने आपको संख्या पढ़ाई थी तब उसमें बताया था कि भाई अभी अभी भी हम यही बोल रहे थे कि भाई जो विशेषण शब्द होता है वो अपने विशेष्य के जैसा ही बनता है। जैसे यहाँ पे अगर वो बालक है यानी एक शब्द अगर बालक के लिए आ रहा है तो बालकः है तो ये हो जाएगा एकः। अगर ये बालिका के लिए स्त्रीलिंग के लिए है तो यहाँ हो जाएगा एका बालिका। और यहाँ पे अगर ये फल है यानी नपुंसक लिंग है तो ये हो जाएगा एकम फलम। समझ रहे हैं? तो वही इनको देख के भी हम समझ सकते हैं कि एका शब्द आया है, अर्थात यहाँ पे आने वाला है कोई ना कोई स्त्रीलिंगवाची शब्द। अब स्त्रीलिंगवाची में कौन निकला था? अब वृद्धा, वृद्धा निकली थी, बुढ़िया अचानक से निकली थी क्या? नहीं, बुढ़िया तो मिली थी रास्ते में। पेटी का पेटी अचानक से निकली थी, संदूक निकला था क्या? बोले नहीं। मधुमक्षिका मधुमक्खी निकली थी, कहेंगे ये सही है, अर्थात एका मधुमक्षिका के लिए सही हमारा विकल्प है, तो ये हमारा सही उत्तर बन जाएगा। समझ गए? चलिए आगे देखते हैं। अजीज है यानी अजीज। अब आने तुम, नी धातु, नी का अर्थ क्या होता है? ले जाना। जब इसके रूप बनाए जाते हैं यानी जब इसको धातु के रूप में हम परिवर्तन करते हैं, कहते हैं ले जाता है, ले जा, दो ले जाते हैं, सब ले जाते हैं, तुम ले जाते हो, मैं ले जाता हूँ, ले जाने की बात आ रही तब ता है, ती है, ते है, तो भैया मैं इसको क्या करना पड़ेगा? लकार में लगाना पड़ेगा, इनमें तीतः अंति बनाना पड़ेगा। तो क्या नीति नीतः नंती बनता है, कुछ नीति बनता है? बोले नहीं, नीति नीति नहीं बनता है, नी धातु नए में परिवर्तित हो जाती है। किसमें परिवर्तित हो जाती है? नए में। तो अब जो तीतः अंति लगाया जाएगा वो नए में लगाया जाता है, तो हो जाता है नयति नयतः नयंती। ठीक है। अब जो नी धातु मूल रूप है नी, नी से बन गया नए। अब नए में जहां नी नए का अर्थ हुआ ले जाना, वहीं पर आन आ लगा देने से उसी का अर्थ हुआ लाना। नए का ले जाना और आने का अर्थ हुआ लाना, यानी किसी चीज को लेकर आना, ले जाना और लाना। ठीक है, आना है। अब आने धातु में तुमन प्रत्यय लगाया तो क्या बन गया? आ, अब क्या हुआ? आ नी, नी था तो नी धातु तुमन प्रत्यय जुड़ रहा है। तुमन प्रत्यय जुड़ने से क्या होता है कि उन गायब हो जाता है, तुम अकेला शेष रह जाता है। तुमन का अर्थ क्या होता है? के लिए का अर्थ जोड़ने के लिए। जैसे इक्त्वा का अर्थ हमने बताया ना, कर और कर के जुड़ता है, ऐसे ही तुमुन प्रत्यय के लिए का अर्थ बनाता है, यानी लाने के लिए। तो ये जो भाई तुमुन प्रत्यय जब भी लगाया जाता है तो कोई भी जब बड़ी ई की मात्रा होती है वो अपने गुण में परिवर्तित होकर इस प्रकार से रूप बनाती है, तो हो जाएगा आने तुम, यानी लाने के लिए। समझ गए? अब क्या अर्थ बना इसका? आने तुम। कह रहे हैं अजीजह लाने के लिए, निर्गच्छति, निर यानी बाहर की ओर, गच्छति जाता है, बाहर जाता है, बाहर निकलता है। अजीजह आने तुम लाने के लिए, निर्गच्छति निकलता है। क्या लाने के लिए निकलता है? लघु पात्रम, छोट, लघु यानी छोटे, छोटे से पात्र को लाने के लिए निकलता है। वस्तु द्वयम, दो वस्तुओं, वस्तु यानी कोई भी सामान, कोई भी वस्तु, द्वय, द्वय यानी दो, वस्तु द्वयम दो वस्तुओं को ले लाने के लिए जाता है, या धनम धन को लेने के लिए जाता है।
अजीज क्या लाने के लिए जाता है? कहेंगे वस्तु द्वयम, दो वस्तुओं को लेने के लिए जाता है, लाने के लिए निकलता है। सहताम सर्वाम, सह यानी वह, जो सह शब्द हमसे कह रहा है कि ये पुल्लिंग के लिए आया, अर्थात यहाँ पे या तो अजीज होगा या बनिया होगा, इन दोनों में से ही कोई होगा, बाकी तो कोई होगा नहीं, या तो वो सेठ होगा या फिर अजीज होगा। तो देखते हैं सह यानी वह, ताम उनको। अब देखिए ताम शब्द कहाँ से आया? वही हम बार बार कहते हैं कि शब्द रूप याद नहीं करेंगे तो अर्थ समझ में नहीं आएगा। फिर केवल पता है क्या रहेगा, जो हमेशा से जो ढर्रा चला आ रहा है ना, जिस ढर्रे पे हमने पढ़ा, हम वो ढर्रा आपको नहीं पढ़ाना चाहते, है ना, कि हम मैडम ने कह दिया ताम का अर्थ हुआ उनको, अब ये नहीं पता चला कि उनको क्यों बना अर्थ, ये नहीं पता, ये भाई ताम कहाँ से आया। तो तत् के शब्द रूप हमने बोला है कि तत् के शब्द रूप याद कीजिए, पहले पार्ट से ही चल रहे हैं अपने, है ना। तो तत् के अगर आप पुल्लिंग वाले रूप देखेंगे तो प्रथमा विभक्ति में रूप क्या बनता है, तत् का अर्थ क्या होता है, वह। प्रथमा विभक्ति लगती है तो क्या रूप बनता है इसका, सह, तौ और ते बनता है। अर्थ क्या निकलता है, वह, वे दोनों और वे सब। या फिर या ये तो केवल उसको बताने के लिए हो गया, किसी को केवल दर्शाने के लिए भी तो हमारी प्रथमा विभक्ति लगती है, और किसके लिए लगती है, और कर्ता के लिए भी लगती है। तो सह का अर्थ एक तो वह निकल आता है और एक उसने भी निकल आता है, क्योंकि हम वह ने का प्रयोग हिंदी में नहीं करते, हम कहते हैं उसने। तो उसने, उन दोनों ने और उन्होंने, ये भी हमारा, ये इनका एक अर्थ निकलता है। तो चाहे तो अगर आपको नहीं याद रहे तो ऐसे लिख दीजिए कि सह को वह भी कहते हैं और उसने भी कहते हैं कि उसने ऐसा किया। तऊ को हम क्या कहेंगे, वे दोनों, और कह सकते हैं उन दोनों ने, क्या कह सकते हैं, उन दोनों ने, ठीक है। और यहाँ पे ते लिखा है तो ते क्या कह रहा है, वे सब भी कहते हैं इसको, ठीक है, और या फिर उन सबने या उन्होंने, ठीक है। तो बहुवचन यानी ये, ये कोई भी जो काम करने वाले हैं वो बहुवचन में बन रहे हैं, तो ये अर्थ बन जाता है, ठीक है। तो ये तो हो गया अर्थ। अब ये चली प्रथमा विभक्ति। अब प्रथमा के बाद अब चलते हैं हम द्वितीय विभक्ति पे। इसी में इसी में किस पे जाते हैं, द्वितीय विभक्ति में। तो द्वितीय विभक्ति में जो तत् के रूप है वो क्या बनते हैं, तम, तौ और तान, ये बनते हैं। तो तम तो पुल्लिंग वाला हो गया, तो कहें हम स्त्रीलिंग का देख लेते हैं, स्त्रीलिंग के भी रूप देख लेते हैं इसी के प्रथमा और द्वितीया के, ठीक है, क्योंकि माँ हलंत है ना, इसीलिए हम द्वितीया तक ही जा रहे हैं, आगे नहीं जा रहे हैं, है ना। यहाँ पे और हमें कोई कुछ शब्द दिख रहा होता, कुछ और प्रत्यय लगा हुआ दिख रहा होता, कोई और विभक्ति दिख रही होती तो हम आगे जाते। माँ हलंत हमें पता है कि प्रथमा द्वितीया में ही जुड़ता है, बाकी नहीं आता कहीं पे भी।
हाँ, स्त्रीलिंग में याम जरूर आता है, लेकिन अकेला माँ हलंत हमारा द्वितीया तक ही आता है। तो हम भाई प्रथमा इसमें भी देखे ले रहे हैं, तो स्त्रीलिंग के लिए वही बन जाता है सा ते ता। तो हम क्या कह देते हैं कि वह वे दोनों वे सब लड़कियों के लिए या किसी स्त्रीलिंगवाची शब्द के लिए। अब इसी में जब हमारा द्वितीय विभक्ति होती है तो ये हमारा बन जाता है ताम। ताम यहाँ पुल्लिंग के लिए बनता है तम और यहाँ बनता है ताम। ताम, ते और ताह, इस प्रकार से रूप हमारे बन जाते हैं इसके, ठीक है। तो अब देखिए, अब तम और ताम से हमारा अर्थ क्या निकल रहा है, तो हम कहेंगे द्वितीय विभक्ति को का अर्थ जोड़ती है। तो यहाँ पे वह शब्द में को का अर्थ जोड़ेंगे तो हम वह कहेंगे, वह को कहेंगे या उसको कहेंगे। तो कह देते हैं हम वह को नहीं कहते हैं, हम हिंदी में तो उसको कहते हैं उसको या उनको, ठीक है, उसको या उनको। लड़ बच्चे छोटी उम्र का हो गए तो हमने कहा उसको दिया, और अगर बड़े होंगे तो कहेंगे उनको दिया। बस इतना ही परिवर्तन करते हैं हम हिंदी में कि नहीं करते हैं। तो यहाँ पर भी होगा कि उसको या उनको। तो अब देखेंगे कि अगर किसी कोई बड़ा होगा तो हम उनको का रूप लगा लेंगे, तो कहेंगे सह यानी वह। अब ये वह कौन है, लड़का है, पुल्लिंग वाला है, तो कहेंगे वह ताम यानी उनको, सर्वाम सर्वाम सारी। अब सारी क्या, वह उनको यानी अब कोई इस स्त्री को, तो किसने, अजीज ने किसको, भाई स्त्री से बात किसकी हुई थी, श्रेष्ठ की तो हुई थी नहीं, हु, हुई नहीं थी, सेठ की तो हुई नहीं थी, किसकी हुई थी, अजीज की हुई थी, किससे, वृद्धा से। तो वो कहेगा वह उनको यानी वह अजीज उन वृद्धा को, सर्वाम यानी सारी, किसको, कथाम को, सारी कथा को श्रावयति सुनाता है, सारी सुनाता है, कथा को सुनाता है, वृद्धाम को सुनाता है या व्यथाम को सुनाता है। तो कहेंगे यहाँ उत्तर हमारा क्या बनेगा, व्यथाम, कि अजीज उनको सारी व्यथा को सुनाता है। अब सारी व्यथा थी तो सर्व व्यथाम में महलंत था तो सर्व शब्द भी द्वितीय विभक्ति वाला बना, सर्वाम व्यथाम यानी सारी व्यथा को श्रावयति सुनाता है, ठीक है। अब कुत्रचित एका वृद्धा, कुत्रचित यानी कहीं से, कहीं से एका वृद्धा, एक वृद्ध स्त्री, एका वृद्धा क्या करती हैं, मिलती, मिलती हैं, कथयति कहती हैं, या ददाती या देती हैं। तो कहेंगे कुत्रचित यानी कहीं से एक वृद्धा उसको क्या करती हैं, मिलती हैं। तो यहाँ पे हम लिख देंगे मिलती, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, लिखा है स्वामी पेटिकाम उद्घाटयति। स्वामी पेटिका को, देखिए पेटिका महलंत है, को का अर्थ हमने जोड़ दिया कि स्वामी प्रथमा विभक्ति में कोई इसमें परिवर्तन नहीं है, नदी शब्द नदी बनता है, है ना, तो बड़ी ई की मात्रा वाले जैसे कि तैसे रहते हैं प्रथमा विभक्ति में। तो कहा स्वामी यानी जो स्वामी था, मालिक जो था, पेटिका को उद्घाटयति, उद्घाटित करता है, खोलता है।
स्वामी एक वचन है तो क्रिया भी एक वचन की आई। सारी चीजें थोड़ी व्याकरण की दृष्टि से भी देखते जाया कीजिए, जिससे कि आप जब खुद भी जब प्रयोग करेंगे तो सही करेंगे। जैसे अजीजः निर्गच्छति, निकल जाता है, तो अजीज एक है तो देखिए क्रिया भी एक वचन वाली आई है, प्रथम पुरुष है तो प्रथम पुरुष आ रही है। एक यहाँ पे भी एक कौन हो रही है, एक मधुमक्षिका, मधुमक्षिका प्रथम पुरुष की एक वचन हो रही है तो इसलिए ती आया हुआ है। यह यहाँ पे भी सह यानी वह, ये प्रथम पुरुष का है, श्रावयति प्रथम पुरुष एक वचन की क्रिया आ रही है। ऐसे ही एका वृद्धा, एक वृद्धा क्या करती हैं, मिलती हैं। अब वृद्धा वही प्रथमा प्रथम पुरुष एक वचन है तो क्रिया भी मिलती, प्रथम पुरुष एक वचन की आई। यहाँ पे भी वही हो रहा है, स्वामी उद्घाटयति, स्वामी खोलता है, किसको खोलता है, पेटिका को खोलता है। तो क्या कर, कैसे खोलता है, उच्चई, जोर से खोलता है। उच्चई का अर्थ देखो दो तरह से होता है, उच्चई एक ऊंचा भी होता है, उच्चई का अर्थ जोर तेज आवाज को भी कहा जाता है उच्चई। अब कहा शनई शनई, धीरे धीरे खुलता है या एकदा एक बार खोलता है, तो यहाँ पे हमारा उत्तर क्या बनेगा, स्वामी शनैः शनैः, स्वामी धीरे धीरे पेटिका मुद्घाटयति, धीरे धीरे पेटिका को खोलता है। तो इस तरह से हमारा जो उत्तर बनेगा वो क्या बनेगा, शनैः शनैः। तो हमारा पहला बन जाएगा मधुमक्षिका, दूसरा आ जाएगा वस्तुद्वयम, तीसरा आ जाएगा व्यथाम, चतुर्थ आ जाएगा मिलती, और पंचम हमारा जो उत्तर बनेगा वो बन जाएगा शनैः शनैः। ठीक है, चलिए इस तरह से ये हो जाते हैं हमारे उत्तर सारे। अब हम देख लेते हैं अपने दूसरे प्रश्न को। तो देखिए अब ये ये भी हमारा बहुविकल्पीय प्रश्न है, जिसमें कि अब हमें क्या देखना है, अब बहुविकल्पों में से जो सही उत्तर हो उसको हमें दे देना है। लिखा है अजीज, अब अजीज शब्द में कौन सी है, प्रथमा विभक्ति, बालक जैसा बना हुआ है, बालक जैसा, तो या तो ये नाम बता रहा होगा या फिर काम कर रहा होगा, अजीज कुछ ना कुछ काम कर रहा होगा, इसीलिए तो अजीज के बाद में आसीत लिखा हुआ है, यानी था, थी, थे, अजीज था। ठीक है, क्या था, स्वामिनः, स्वामिन शब्द होता है नकारांत शब्द, और स्वामिन की षष्ठी विभक्ति देखोगे तो काकी के का अर्थ निकल आता है स्वामिनः, लग, लगेगा कि विसर्ग लगा हुआ है तो स्वामिन शब्द भी क्या, स्वामिनः प्रथमा विभक्ति है, नहीं, ये स्वामिन जो शब्द होता है नकारांत शब्द होता है। कैसा होता है, नकारांत शब्द होता है। तो जिसकी के षष्ठी विभक्ति में अर्थ जो रूप बनता है वो बनता है स्वामिनः, यानी अजीज स्वामी की, अब काकी के का अर्थ है क्योंकि यहाँ पे आगे आने वाला शब्द सेवा है, यानी स्वामी की सेवा। अब सेवा, सेवालीन था, अजीज स्वामी की सेवालीन था, तो अकेले सेवा का तो सेवा ही अर्थ निकल रहा, कुछ नहीं। अच्छा, माँ हलंत लगा हुआ है तो सेवा को का अर्थ निकलेगा क्योंकि द्वितीय विभक्ति है, तो हम कहेंगे अजीज स्वामी की, स्वामी की सेवा को लीन था। क्या सही अर्थ हुआ? नहीं हुआ। अब लिखा है सेवा याम। अब देखिए आकारांत शब्दों में सप्तमी विभक्ति जब लगाई जाती है तो याम जोड़ते हैं, जोड़ते हैं कि नहीं? कई बार हमने बताया कि बालिका का शब्द रूप देखिए, सप्तमी विभक्ति में पहुंचेंगे तो बालिका बन जाता है बालिका याम, लता बन जाता है लतायाम, शिक्षा बन जाता है शिक्षका शिक्षायाम। भाई आकारांत शब्द सप्तमी विभक्ति में याम जोड़ लेते हैं, जिससे कि मैं और पर का अर्थ उसमें जुड़ जाता है, क्योंकि सप्तमी विभक्ति भाई जब भी लगेगी किसी शब्द को जब सप्तमी विभक्ति में बनाया जाता है तो मैं और पर का अर्थ उसमें जोड़ दिया जाता है। तो अर्थ क्या निकलेगा? अजीज स्वामी की किसमें सेवा लीन था, सेवा को लीन था या सेवा में लीन था? तो कहेंगे ये सही उत्तर निकल रहा है। तो इसीलिए हम कहेंगे अजीज स्वामिनः सेवायाम लीनः आसी, सेवा में लीन था, लगा हुआ था। सह चिंतयति, वह सोचता है, वह चिंतन करता है, वह सोचता है कि धनम सह नैव प्राप्स्यति, कि धन को वह नैव, नैव शब्द किससे मिलकर बना है? न और एव से। अच्छा, न का अर्थ तो न होता ही है, जिसमें हम मना करने की बात होती है, न यानी नहीं, नकारात्मक वाक्य। और एव का अर्थ होता है ही, एव का अर्थ क्या होता है? ही। तो दोनों को मिला के बन जाता है नहीं, है ना, तो हम कहते हैं नहीं। तो कहते हैं सह चिंतयति, वह चिंतन करता है कि धन को वह नहीं प्राप्स्यति यानी प्राप्त करेगा। स्यति कर, स्या है ना, तो करेगा, गागी की बात आ रही है, भविष्य काल की बात, कि वह सोचता है कि धन को प्राप्त नहीं करेगा। किसका? परिश्रमी, परिश, परिश्रमी धन को प्राप्त नहीं करेगा, परिश्रम के धन को प्राप्त नहीं करेगा या परिश्रम धन प्राप्त नहीं करेगा। तो कहेंगे यहाँ पे ये परिश्रम ने का अर्थ बता रहा है, भाई ये दोनों ही शब्द कैसे हो रहे हैं, हमारे प्रथमा विभक्ति के रूप बन रहे हैं। तो यहाँ पे ये स्य जो लगा हुआ है ये हमें सही रूप बता रहा है, सही अर्थ बता रहा है कि वह सोचता है कि परिश्रम का धन या परिश्रम के धन को वह नहीं प्राप्त कर पाएगा। क्यों नहीं कर पाएगा? क्योंकि जो सेठ था उसने ऐसी चीजें लाने के लिए उसको बोल दिया था। सहसा अचानक, तो यहाँ पे परिश्रम से सही हो जाएगा, यहाँ हमारा सेवायाम हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, सहसा यानी अचानक से, मधुमक्षिका निर्गच्छति, मधुमक्खी निकलती है। सहसा, अब सहसा कैसी मधुमक्खी? एक पुल्लिंग है मधुमक्षिका, क्या बोले आकारांत है, स्त्रीलिंग है, आकारांत है तो स्त्रीलिंग है। तो एक है कौन सा आएगा? पुल्लिंग वाला नहीं आएगा। एकम नपुंसकलिंग वाला आएगा नहीं, तो कौन सा आएगा? एका। क्योंकि जैसी जैसा हमारा विशेष्य वैसा उसका विशेषण, ठीक है, क्योंकि संख्या भी विशेषता बताती है। जैसे हमने कहा एक लड़का, कितना लड़का, कैस, कैसा लड़का, बोली एक लड़का, वह लड़का, सुंदर लड़का, गोरा लड़का, बहुत अच्छा लड़का, गधा लड़का <laughs> गधा कह देते हैं ना बच्चे को। और इसी को अगर हम Sanskrit में कहते तो कैसा लगता, वैशाख नंदन, वैशाख नंदन बालक, तो कैसा लगता, अच्छा लगता ना, जबकि वो वही है बात है ना, <laughs> गधे को कहते हैं वैशाख नंदन, ठीक है ना।
सहसा यानी अचानक, एक बहुत अच्छे अपने स्वामी जी हैं, गुरु गोपाल दास जी महाराज हैं, उनने एक ये ऐसा ही प्रसंग बताया था, इसीलिए वो चीज़ बहुत अच्छे से याद है कि किसी को गधा अगर हिंदी में कहोगे तो, तो बहुत बुरा लगता है, लेकिन उसी को कह दो हे वैशाख नंदन तो उसको अच्छा लगेगा, पता नहीं चलेगा कि हमें गधा बोल रहे हैं, कोई गर्दभ भी कहते हैं और वैशाख नंदन भी कहा जाता है, ठीक है। तो सहसा यानी अचानक से क्या निकली, एका मधुमक्षिका निर्गच्छति, एक मधुमक्खी निकलती है। अजीजम यानी अजीज को, अब अजीजम, अब अजीज में अंक की बिंदी लगी हुई है, या देखिए माँ हलंत कहीं पे लगा हुआ हो या अनुस्वार लगा हो तो समझ लेना यहाँ पे हमें निश्चित ही को का अर्थ जोड़ना है। अजीज को स्वामी चकिता भवती, अजीज को अब क्या, अब अजीज को क्या हुआ है जो स्वामी चकिता भवती, स्वामी चकित हो जाता है। तो दृष्टवा देखकर, दृष्टुम देखने के लिए या पश्यति देखता है। तो अजीज को, क्योंकि यहाँ पे जो क्रिया है वो कैसी हो रही है, मूल क्रिया बाद में है, अर्थात यहाँ पे जो क्रिया पहली होनी है उसमें के लिए का अर्थ सही नहीं जुड़ रहा है, अंतिम क्रिया लगी हुई है। अजीज को देखता है, स्वामी चकित होता है, तो ये क्या सही अर्थ लग रहा था क्या? नहीं। इसीलिए तो एक तो प्रत्यय बनाया है कि अजीजम दृष्ट्वा, अजीज को देख करके स्वामी चकिता भवती। तो हम यहाँ पे दृष्टुम के लिए का अर्थ नहीं बताएंगे, देखता है का अर्थ नहीं बनाएंगे, देख कर अर्थ सही बनाएंगे, क्योंकि कल हमने आपको बताया था, जो हम आप लोग को त्रयोदश पाठ पढ़ा रहे थे जिसमें एक तो प्रत्यय का प्रयोग हमने बताया था, हमने यही कहा था कि भाई जब दो वाक्य होते हैं और उनको जोड़ना हो, जैसे हमने कहा अजीज को देखता है, और अगर हम यहाँ पे पूर्ण विराम लगा देते तो ये क्या हो जाता, तो भाई एक वाक्य अलग हो जाता, स्वामी चकिता भवती अलग हो जाता है कि अजीजम पश्यति, अजीज को देखता है, स्वामी चकिता भवती, स्वामी चकित हो जाता है। क्योंकि ये जो तिगंत प्रत्यय वाली क्रियाएं होती हैं हमेशा अंत में आती हैं, यानी ये समापन करती हैं। तो प्रारंभिक वाली क्रिया में क्या होगा, बोले तुमुन प्रत्यय होता है, एक तो प्रत्यय होते हैं, ये पहले यानी जो दो क्रियाएं हैं, दो क्रियाओं के साथ में अगर हम एक साथ में एक वाक्य बनाना है, जैसे हमने कहा मैं पढ़कर विद्यालय जाता हूं। अब ध्यान कीजिएगा, अभी हमने जैसे एक वाक्य बोला, पहले हमने कहा कि मैं पढ़ता हूं, ठीक है, और फिर कहा फिर विद्यालय जाता हूं, या फिर हमने दूसरा वाक्य बता बोल दिया कि मैं विद्यालय जाता हूं, विद्यालय जाता हूं, ठीक है। तो यहां कहेंगे मैं पढ़ता हूं, तो हम कहेंगे अहम पठामि, अहम पठामि मैं पढ़ता हूं। मैं विद्यालय जाता हूं तो हो जाएगा अहम अहम विद्यालयम, अहम विद्यालयम गच्छामि, मैं विद्यालय जाता हूँ। ठीक है, अब अहम विद्यालयम गच्छामि, अहम पठामि। अब इन दोनों को हमें एक साथ में जोड़ना है। मैं पढ़कर विद्यालय जाता हूँ, यानी मैं पढ़ता हूँ फिर उसके बाद विद्यालय जाता हूँ पढ़कर, यानी अपना जो भाई रात का गृह कार्य है उसको पढ़कर समझकर याद कर कर फिर मैं विद्यालय जाता हूँ, जिससे अगर शिक्षक सुने तो मैं सुना दूँ। ठीक है, मैं पढ़कर विद्यालय जाता हूँ। अब इसमें क्या किया कि दो वाक्यों को एक साथ जोड़ दिया, मैं पढ़कर विद्यालय जाता और हूं। तो यहाँ पे अब दो क्रियाएं, एक मूल क्रिया तो अंत की हो गई, उसमें हम तिगंत प्रत्यय लगा देंगे, और इस क्रिया में जो ये कर और कर के जुड़ा हुआ है इसको लगाने के लिए हमारे पास इक्त्वा प्रत्यय होता है, जो किसी जिस मूल क्रिया में जुड़कर उसमें कर और करके का अर्थ जोड़ देता है। तो मूल क्रिया क्या है, पढ़ना, पठ, उसमें इक्त्वा प्रत्यय लगा तो इक्त्वा प्रत्यय का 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 लोप हो जाता है, गायब हो जाता है, लशको तद्धिते एक सूत्र होता है जिसकी वजह से, और ये हो जाएगा पठत्वा, लेकिन पठत्वा ना बन के इसमें ई का आगमन हो जाता है, क्योंकि कुछ सेट धातुएं होती हैं जिनमें ई कोई प्रत्यय जोड़ने के पहले हम ई का आगमन कर देते हैं, तो ये हो जाएगा पठित्वा, यानी पढ़ करके। तो हमारा अब देखिए कैसे बनेगा, ये कैसे जुड़ जाएगा। तो बार बार हम मैं भी नहीं कहेंगे, हम कहेंगे मैं पढ़कर विद्यालय जाता हूं, तो ये भी लोप हो गया, ये भी कर में जुड़ गया, तो हो जाएगा अहम पठित्वा, मैं पढ़कर विद्यालय गच्छामि। तो देखिए एक दो वाक्यों को एक में जोड़ दिया कि नहीं जोड़ दिया। तो यहाँ पर भी ऐसा ही हुआ कि अजीज को, अजीज को क्या करके स्वामी चकित हो जाता है, क्या करके, देखने के लिए या देखता है या देखकर, तो कहेंगे ये सबसे सही लग रहा है, है ना। तो ये अर्थ में सबसे स्पष्ट हमें अर्थ बता रहा है, तो ये सही हो जाएगा कि अजीजम दृष्ट्वा, अजीज को देखकर स्वामी चकिता भवति, स्वामी चकित हो जाता है। मधुमक्षिका दशति, मधुमक्खी दशति, दशती है किसको, हस्तः हाथ को। अब हस्तः यानी हस्त, एक हाथ को, हस्तम हस्त को, हस्त के द्वारा। अब यहाँ पे हस्त एक प्रथमा विभक्ति लगा है, एक द्वितीय लगी हुई है, एक तृतीया नहीं। अब थोड़ी सी कहानी में भी हम बहुत काफी टाइम हो गया आपसे, तब से नहीं पढ़ाई थी, तो नाक पे नाक काट के उसको कहाँ काटती है, हाथ पर काटती है। एक मक्खी हाथ पे काटती है, एक ललाट पे काटती है। और हमें शायद याद था कि एक ने उसकी नाक पर काटा था। अच्छा, नाक वाली एक बंदर की कहानी थी, जो मधुमक्खी मक्खी उसकी नाक पर बैठती है राजा के में, तो बंदर आके ना तलवार मार देता है। अब दो कहानी आज मिक्स हो गई।
है ना। तो पहले मधुमक्खी का कहाँ काटती है, अब काटती है मतलब तभी उसके मुंह से आवाज निकलती है, समझ लिया। तो मधुमक्षिका दशति, मधुमक्खी काटती है कहाँ, हस्त, हाथ काटती है, हस्तः, क्योंकि हस्त या तो नीन का अर्थ निकालेगा प्रथमा विभक्ति वाला, प्रथमा विभक्ति वाला या तो नी का अर्थ निकालेगा या केवल हाथ कहेंगे कि मधुमक्षिका हाथ दसती है तो गलत, दंश मारती है, उसमें डंक मारती है, या हाथ को, तो बोले को का अर्थ सही निकल रहा है तो हम कहेंगे हस्तम दशति। तो इस तरह से ये हमारे उत्तर हो जाएंगे, ठीक है। तो हम क्या कहेंगे यहाँ पे, सेवायाम, यहाँ हो जाएगा हमारा कौन सा, परिश्रमस्य, यहाँ सहसा कौन निकलती है, एका मधुमक्षिका, यहाँ हो जाएगा दृष्ट्वा, ठीक है, और यहाँ हो जाएगा किस पे, हस्तम, एक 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 मक्खी हस्त यानी हाथ को दशती है, हाथ में डंक मारती है, और दूसरी ललाट पे, ललाट की तो हमें याद है बिल्कुल कि ये दूसरी ललाट पे माथे पे काट लेती है, ठीक है। तो इस तरह से ये हो जाते हैं अपने उत्तर पूरे। अगला प्रश्न देख लेते हैं, अजीजः गृहम गंतुम अवकाशम। अब यहाँ पे क्रिया क्रियाएं आ रही हैं तो क्रियाएं हमें कैसे कर्ता के अनुसार लगा देनी है, ठीक है। अजीजः, अब अजीज कैसा है, प्रथम पुरुष एक वचन है। घर जाने के लिए गन, गम धातु, गम यानी जाना, तुम उन प्रत्यय लगा तो क्या हुआ, तुम शेष रह गया और मां ना में परिवर्तित हो गया, क्योंकि यहाँ पे कौन सा था भाई, माँ के बाद अगर ता लगा हुआ है, नियम है हमारी कौन सी अनुनासिक संधि कहती है कि भाई जो हमारा अनुस्वार या माँ जो होता है, माँ से अंत होने वाली जो हमारा कोई भी क्रिया होती है भाई, उसके बाद में अगर ता आ जा आ जाए तो माँ ना में परिवर्तित हो जाता है। तो ये एक व्यंजन संधि का नियम है। तो ये हमारी गम धातु बन जाती है गन तुम, गम तुम नहीं कहते हैं हम, गन तुम कह देते हैं, ठीक है, यानी जाने के लिए। अजीज घर को जाने के लिए अवकाश, हम अवकाश को क्या करता है, पूछता है। अजीज घर जाने के लिए अवकाश को पृच्छति पूछता है, वांछति चाहता है या मिलती मिलता है। अजीज घर को घर गंतुम जाने के लिए अवकाश चाहता है या पूछता है। पूछता तो वो सेठ से है, लेकिन अवकाश की तो वो चाह रहा था ना, क्या कर रहा था, चाह रहा था कि अवकाश मिल जाए घर जाने के लिए। तो यहाँ पे हमारा जो सही उत्तर क्या बन जाएगा, वांछति। अब आगे लिखा सह सफलताम नैव, वह सफलता को नैव यानी नहीं, पश्यति देखता है, परिभ्रमति चारों ओर घूमता है, या प्राप्नोति प्राप्त करता है। तो कहेंगे यही सही होगा, वह सफलता को नहीं प्राप्नोति प्राप्त करता है।
प्रथमम सह एकम लघु पात्रम, पहले वह एक लघु पात्र को क्या करता है? बोले निर्गच्छति, निकाल दे, बाहर निकालता है, ददाती देता है, या उद्घाटयति खोलता है। प्रथमम सह एकम लघु पात्रम, तो क्या करता है? खोलता है या फिर बाहर निकालता है या फिर दे देता है। तो उत्तर हमारा बनेगा उद्घाटयति, यानी खोलता है। ठीक है, एक छोटे से पात्र को खोलता है। अन्य मक्षिका यानी दूसरी मक्खी ललाटे, ललाट पर, यानी ललाट किसको कहा जाता है? मस्तक को क्या करती है? देती है, दशति डंक मारती है, या चीत करोती चिल्लाती है। ललाट पर, ललाट में सप्तमी विभक्ति लगी है, पर का अर्थ निकल रहा है। अन्या मक्षिका यानी दूसरी मक्खी ललाट पर क्या करती है? देती है, चिल्लाती है या दशती है, तो कहेंगे दशती। ये हमारा सही उत्तर बन जाएगा। आगे लिखा है कुत्रचित एका वृद्धा, कहीं एक मक, एक वृद्धा यानी वृद्ध स्त्री क्या करती? श्रावयति सुनाती हैं, चिंतयति सोचती हैं, या मिलती मिलती हैं, तो कहेंगे मिलती। तो ये हमारा सही उत्तर बन जाएगा। तो इस तरह से ये हो गए हमारे कि अजीजः गृहं गन्तुम अवकाशं वाञ्छति स नैव सफलतां प्राप्नोति। प्रथमं सः एकं लघु पात्रम उद्घाटयति। अन्या मक्षिका ललाटे दशति, ललाट शब्द में सप्तमी विभक्ति सो मैं पर का अर्थ निकल रहा है। कुत्रचित एका वृद्धा मिलती, तो ये आपके उत्तर बन जाएंगे। ठीक है, चलिए आगे देखें। मंजूषाया सहायतया, मंजूषा की, अब देखिए काकी के का अर्थ क्यों बोला, क्योंकि यहाँ पे मंजूषा आकारांत शब्द है, षष्ठी विभक्ति लगी है तो काकी के का अर्थ जुड़ गया। मंजूषा की सहायतया, अब सहायत, सहायत होता है या सहायता होता है, तो उन कहेंगे सहायता होता है मूल शब्द, तो इसका क्या आ गायब हो गया है क्या बड़े आ की मात्रा? बोले नहीं, आकारांत शब्दों में जब तृतीया विभक्ति का रूप बनता है तो बड़े आ की मात्रा गायब होके उसमें या लग जाता है और उसमें के द्वारा या सी का अर्थ निकल आता है कि मंजूषा की सहायता से गद्यांश पूरे, गद्यांश को पूरा करो मंजूषा की सहायता से। अब गद्यांश के लिए मंजूषा में शब्द कौन कौन से दे रखे हैं? एक लिखा है अवकाशम यानी अवकाश को, अवकाशस्य अवकाश का या अवकाश की या अवकाश की, क्योंकि स्य है तो स्य से का की के का अर्थ आपका जुड़ जाएगा। आनय यानी लाओ, आनय का अर्थ क्या हुआ? लाओ। इव, इव यानी भांति या उसका जैसा, उसके प्रकार का, है ना। इव क्या होता है? तुलना करने की बात करते हैं, कहते हैं ना उसके जैसा कोई नहीं है, तो उस मतलब किसी एक का दूसरे से जब हम किसी चीज की तुलना करते हैं, उसकी श्रेष्ठता बताते हैं ना कि, कि वो तो कैसे कहेंगे, वो तो हवा की भांति तेज दौड़ता है, तो हवा की भांति, हवा तो कहेंगे वायु एव यानी वायु की भांति, एव लग जाएगा।
एवं यानी इस प्रकार, एवं का अर्थ क्या होता है? इस प्रकार। तो ये जो एव हुआ, एवं हुआ, ये क्या है? हमारे अव्यय हैं। एवं का अर्थ होता है इस प्रकार, एव का अर्थ हुआ की भांति। सेवायाम यानी सेवा में, दास्यामी यानी दूंगा, क्योंकि दा धातु है, स्या लगा हुआ है और मी लगा हुआ है। मी कहाँ आता है? उत्तम पुरुष के एक वचन में आता है, दा, आमी, दास्यामी, ठीक है ना। श्यामी या आमी लगा हुआ हो तो किसकी बात होगी कि कोई उत्तम पुरुष का करता है और वो कह रहा है मैं दूंगा, क्योंकि स्या लगा है ना, इसीलिए हम किसकी बात कर रहे हैं? गागी की ओर लगा रहे हैं कि दूंगा। परिश्रमी, परिश्रमी है, और चतुरः और चतुर। अब देखते हैं हम इसको कैसे जोड़ते हैं। अजीजः सरलः च आसीत, अजीज सरल और था। अजीज सरल और था, कौन था? अवकाश को था, अवकाश का था, लाओ था, की भांति था, सरल की भांति था, या ए, ए, इस प्रकार था, सेवा में था, दास्यामी था, या परिश्रमी था। तो उत्तर क्या बनेगा हमारा? परिश्रमी। कि अजीज सरल और परिश्रमी था। सह यानी वह, स्वामिनः एव यानी स्वामी की ही, स्वामिनः शब्द षष्ठी विभक्ति है तो इसलिए काकी के अर्थ जोड़ा। वह स्वामी की ही लीनः आसीत, लीन था। वह स्वामी की ही किसमें लीन था? तो कहेंगे सेवा में। सह स्वामिनः एव, वह स्वामी की ही सेवा में, क्योंकि सेवा शब्द में याम लगा है तो सप्तमी विभक्ति लगी है, अर्थात ये मैं का अर्थ जोड़ रहा है। वह स्वामी की ही सेवा में, <laughs> भाई क्या हो रहा है, हम्म, सेवा में ही लीन था। एकदा एक बार, सहगृहम गंतुम, वह घर जाने के लिए वांछति चाहता है। क्या चाहता है? अवकाशम, तो हम कहेंगे अवकाशम वांछति, ठीक है। स्वामी, स्वामी था, लेकिन स्वामी कैसा था? अजीज तो सरल और परिश्रमी था, लेकिन स्वामी चतुरः आसीत, स्वामी चतुर था। सह चिंतयति, वह सोचता है, अजीजः, अजीज न को अपि कार्य कुशलः, यानी नहीं कोई भी, को अपि शब्द किससे मिलकर बना है? कह और अपि शब्द से। अर्थ क्या निकलता है कि कोई भी, भी का अर्थ इस अपि में छुपा हुआ होता है कि अजीज नहीं कोई भी अन्य कार्य कुशल है। तो क्या कहेंगे? अजीज की भांति, अजीज के जैसा, अजीज के प्रकार का कोई भी अन्य कार्य कुशल नहीं है। तो हम क्या लगाएंगे? इव। तब हमारा इव का अर्थ सही निकलेगा कि अजीजः इव, अजीज की भांति ना को अपि अन्य कार्य कुशलः, एषः, एषः यह अपि वेतनम ग्रहीष्यति, यह भी लेगा।
एषः यानी यह भी वेतन को लेगा। अब किस भी, किसके भी को लेगा? तो कहेंगे अवकाश के भी वेतन को लेगा। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? अवकाश से। भाई जो परिश्रमी होता है, मेहनती होता है, तो भाई हम उसके अवकाश के भी पैसे नहीं काटते हैं, हम उसको वो भी देते हैं कि नहीं भाई परिश्रमी है, सरल ही ईमानदार है, तो भाई अगर वो छुट्टी ले रहा है तो उसको ये नहीं है कि दस दिन नहीं आए तो हम तुम्हारे पैसे काट लें। तो एषः यानी यह भी, अब किस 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 में भी का अर्थ निकल रहा है? अवकाश के वेतन को भी ग्रहीष्यति लेगा। किसके वेतन को? कहेंगे अवकाश के वेतन को। भी का अर्थ बाद में आ जाएगा। किसको लेगा? बोले अवकाश के भी वेतन को लेगा। अब चिंतित्वा कथयति, चिंता कर, चिंतन करके सोच करके कहता है। तो अब एवं, यहाँ हम लगाएंगे एवं, इस प्रकार यानी एवं चिंतित्वा, इस प्रकार सोच करके कथयति कहता है कि अहम तुभ्यम अवकाशस्य वेतनस्य च सर्वम धनम, मैं तुम तुमको अवकाश का और वेतन का च सर्वम धनम, सारा धन क्या करूंगा? दास्यामि। अहम लगा है उत्तम पुरुष एक वचन का कर्ता, तो क्रिया दास्यामि उसी के लिए आई है। तो दास्यामि यानी दूंगा, मैं तुम्हें अवकाश का वेतन का सारा धन दे दूंगा। परम लेकिन एतदर्थम, इसके लिए, एतदर्थम शब्द किससे मिलकर बना है? एतत् और अर्थम शब्द से। किससे मिलकर बना है? एतत् और अर्थम से। और अर्थ शब्द कहीं पे लिख जाए समझ जाना के लिए का अर्थ इसमें जुड़ रहा, यानी इसके लिए, एतदर्थम इसके लिए, त्वम तुम, द्वै वस्तु द्वयम दो वस्तुएं क्या करो? आनय लाओ, लेकिन इसके लिए तुम दो वस्तुएं लाओ। तो इस तरह से ये आपके सारे उत्तर बन जाएंगे। ठीक है, तो पहला हो जाएगा परिश्रमी। चलिए हम चाहे तो लिख ही देते हैं इसको। तो ये हो जाएगा अजीजः सरल सरलः परिश्रमी च आसीत्। ठीक है, सह स्वामिनः एव सेवायां लीनः आसीत्। एकदा स गृह गन्तुम् अवकाशं वाञ्छति, अवकाश को चाहता है। स्वामी चतुरः आसीत्, स्वामी तो चतुर था। सह चिंतयति, वह सोचता है कि अजीजः एव, अजीज की भांति, अजीज की तरह है, ना को अपि अन्यः कार्यकुशलः, कोई अन्य कार्यकुशल नहीं है। एषः यह अवकाशस्य अपि वेतनम, ये अवकाश का भी, अवकाश का की के का अर्थ अब यहाँ सही स्पष्ट हो रहा है, है ना। तो हम यहाँ कहेंगे अवकाशस्य, यहाँ अवकाशस्य अपि वेतनम ग्रहीष्यति। एवं चिंतित्वा, इस प्रकार से सोच करके, ऐसा सोच करके, अहम तुभ्यम अवकाशस्य वेतनम च सर्वम धनम दास्यामि, मैं तुमको अवकाश और वेतन का सारा धन दूंगा, लेकिन परम, लेकिन परम का अर्थ क्या होता है? लेकिन परम का अर्थ अधिकता के लिए आता है हमारी हिंदी में, लेकिन परम यहाँ पे लेकिन का अर्थ बताता है। लेकिन इसके लिए तुम वस्तुद्वयम आनय, इसके लिए तुम दो वस्तुएं लाओ। ये आपका पूरा गद्यांश पूरा हो जाएगा, ठीक है। कैसे कर पाएंगे आप? जब अर्थ समझ पाएंगे। अर्थ कैसे समझ पाएंगे? जब विभक्ति चिन्ह याद होंगे। विभक्ति चिन्ह कैसे याद होंगे? जब आप शब्द रूप के वीडियो देखेंगे। हम ये इसलिए नहीं कह रहे हैं कि आप हमारे वीडियो को देखो, हम इसलिए कह रहे हैं कि आप Sanskrit पढ़ना सीख जाओ। क्योंकि देखिए अभी तक आप शब्द रूप के वीडियो उठा लो, हम क्षमा चाहते हैं सभी लोगों से जो भी भाई शब्द रूप की ट्रिक और ये सारी चीज़ें बताते हैं, बहुत अच्छी बात है, याद करने का तरीका बताओ जिससे याद हो, बहुत अच्छी बात है, लेकिन साथ साथ में उनका प्रयोग बता देना चाहिए कि भाई इसका अर्थ निकल के आ रहा है। ऐसे तो याद करने से क्या लाभ कि हमने कहा, जब जैसा कि हमने अब पाठ में पढ़ा भी था कि ऐसे पुस्तक के पढ़ने से क्या लाभ जब हमने उसको जीवन में सार्थक ना कर पाया, उसका उपयोग ना कर पाया। जैसे याद कर लिया कि तृतीया चतुर्थी पंचमी में भ्याम भ्याम लगाया जाता है, उसको हमने कर लिया भ्याम भ्याम भ्याम, तो बालक बालकाभ्याम बालकाभ्याम बालकाभ्याम। फिर पंच चतुर्थी पंचमी के में कहेंगे चतुर्थी पंचमी के बहुवचन में एभ्य एभ्य लगा दो तो लग जाएगा बालकेभ्य बालकेभ्य, ऐसा लग जाएगा। भाई ऐसे हमने याद कर लिया लेकिन अर्थ नहीं समझा, अर्थ नहीं समझा तो फिर क्या मतलब है, मत याद करो, फिर याद ही नहीं करो, कोई मतलब नहीं है। अगर याद करो तो अर्थ या, अर्थ समझने के लिए याद करो। तो हमने यही कोशिश की है शब्द रूपों में कि हम उनका अर्थ साथ साथ में आपको बताते जाएं, ठीक है। चलिए दूसरा प्रश्न है गद्यांश पठित्वा, यानी गद्यांश को पढ़ करके अधोदत्तान प्रश्नान उत्तरत। भाई किसी भी चीज का अर्थ तो आपको तभी आएगा ना जब आपको उसमें छुपी हुई, भाई यहाँ पे लिखा है उद्घाटयति यानी उद्घाटित करता है। अब हमें पता है कि ती लग जाने से किसी उस क्रिया में ता है शब्द जुड़ जाता है, ता है ती है जुड़ जाता है, तो तभी तो हम कर पा रहे हैं जब हमें इनका इनका अर्थ हमें पता है। तो ये अर्थ ही तो हम आपको सिखाना चाह रहे हैं। तो गद्यांश को पठित्वा पढ़ करके, अब समझ में आ रहा है, तो आप बोला तो लगाता तो करो करके अर्थ बोला हमने। गद्यांश पढ़ करके अधोदत्तान, अधः का अर्थ होता है नीचे, द धातु, द धातु यानी दिए हुए, तो कहें अधोदत्तान नीचे दिए हुए प्रश्नान प्रश्नों को उत्तरत उत्तर कीजिए। पहले गद्यांश को पढ़ो, उससे जुड़े हुए जो प्रश्नोत्तर हों उनके आपको उत्तर देना है, ठीक है, उन प्रश्नों के। अजीजम दृष्ट्वा स्वामी चकितः भवति, अजीज को देख करके स्वामी चकित होता है। समझ में आ रहा है, आ रही है बात समझ में कि भाई जहां अजीज, अजीज कैसा है, इसमें अंक की बिंदी लगी हुई है, अंक की बिंदी लगी हुई है, अनुस्वार लगा हुआ है, कहाँ लगाया जाता है? द्वितीय विभक्ति में। किसका अर्थ निकलेगा? को का अर्थ निकलेगा। द्वितीय विभक्ति है तो को का अर्थ निकलेगा। अजीजम यानी अजीज को, दृष्ट्वा देख करके, स्वामी चकितः भवति, स्वामी चकित हो जाता है। स्वामी शनैः शनैः धीरे धीरे पेटिकाम उद्घाटयति। पेटिका को, पेटिका शब्द में माहलंत फिर से को का अर्थ जोड़ दिया हमने। स्वामी धीरे धीरे, शनैः शनैः, ये एक अव्यय है जिनका अर्थ धीरे धीरे निकलता है। कहीं पे भी धीरे धीरे लिखना हो तो शनैः शनैः लिख देना। अहम शनैः शनैः जलम पिबामि, मैं धीरे धीरे जल पीता हूँ। अहम शनैः शनैः पुस्तकम पठामि, मैं धीरे धीरे पुस्तक पढ़ता हूँ। अहम शनैः शनैः पत्रम लिखामि, मैं धीरे धीरे पत्र लिखता हूँ। ठीक है। और शीघ्रम, शीघ्रम का अर्थ क्या होता है? तुरंत। अहम शीघ्रम पत्रम लिखामि, मैं शीघ्र शीघ्र पत्र पत्र लिख रहा हूँ। ठीक है। स्वामी शनैः शनैः पेटिकाम उद्घाटयति, स्वामी धीरे धीरे पेटिका को खोलता है। पेटिका याम, अब पेटिकाम नहीं है, पेटिका याम है, तो याम शब्द कहाँ जुड़ता है आकारांत में? सप्तमी विभक्ति में, तो मैं का अर्थ निकलेगा। पेटिका याम यानी पेटी में लघु पात्र द्वयम, लघु यानी छोटे पात्र, छोटे से पात्र द्वयम, दो छोटे छोटे पात्र, आसीत यानी थे। ठीक है, आसीत यानी थे, पेटिका में दो छोटे छोटे पात्र थे। प्रथमम सह, पहले को, प्रथमम पहले को, सह वह, एकम लघु पात्रम उद्घाटयति, पहले को वह एक लघु पात्र को, तो सह वह पहले एक लघु पात्र को खोलता है। अब प्रथम एक जो दोनों शब्द क्या बन रहे हैं, लघु पात्र की विशेषता बना रहे हैं कि लघु पात्र को, एक लघु पात्र को बोले पहले वह एक छोटे से पात्र को खोलता है। सहसा एका मधुमक्षिका, सहसा यानी अचानक एक मधुमक्खी निर्गच्छति निकलती है। तस्य च हस्तम दशति, और तस्य उसके हस्त को दश लेती है, हाथ पर डंक मार देती है। स्वामी उच्चैः वदति, स्वामी उच्चैः यानी जोर से, वदति बोला, अह ओह, तेजी से बोला ओह। और द्वितीय लघु पात्रम उद्घाटयति, दूसरे लघु पात्र को फिर से खोलता है, तो एक अन्य मक्षिका, एक दूसरी मक्खी, अब एक दूसरी, तो एक और दूसरी शब्द क्या बन रहे थे, इसकी विशेषता बन रही थी, तो मक्षिका में आकारांत शब्द है तो एक भी बन गया एका, अन्य भी बन गया अन्य, एका अन्य मक्षिका, दोनों विशेषण उसी जैसे बन गए। एका अन्य मक्षिका निर्गच्छति, एक अन्य मक्खी निकलती है, सह ललाटे दशति, और वह ललाट पर काटती है। पीड़ितः स, और पीड़ित वह, वह जो पीड़ित था, अब ये पीड़ित शब्द किसकी इसकी विशेषता बता रहा है कि वह पीड़ित होकर अत्युच्चई, अत्युच्चैः शब्द किससे मिलकर बना है? अति और उच्चैः शब्द से, यानी बहुत जोर से, अति यानी बहुत अधिक, बहुत तीव्रता से, बहुत जोर से चीत करोति चिल्लाता है। चीत करोति यानी चिल्लाता है, आह यानी आह इतनी तेज चिल्लाता है। अजीज सफल आसीत, अजीज सफल था उस समय पे, क्योंकि उसको भाई जो सेठ था उसको यही तो दोनों चीजें चाहिए थी, ओह और आह मिल गई उसको। <laughs> स्वामी तस्मై, स्वामी उसको अवकाश से अवकाश का और वेतन का पूर्णम धनम ददाति, पूर्ण धन दे देता है। तो ये भाई हो गई अपना गद्यांश, ठीक है ना। अब गद्यांश की जगह पे अब इससे जुड़े हुए प्रश्न पूछे जाएंगे तो आप उनके उत्तर कैसे देंगे वो भी सिखा देते हैं। अजीजम दृष्ट्वा, अजीज को देखकर कह चकितः, कौन चकित हो जाता है। अब कह शब्द हमसे कहेगा, क्योंकि एक पद में उत्तर आपको देना है तो उस एक पद को ढूंढना है, सही पद को ढूंढना है। ठीक है, पद क्या होता है? जिसमें विभक्ति लगी हुई हो। तो हम कहेंगे कह जो शब्द है वो किम के शब्द रूपों से आया है, और किम के शब्द रूपों से पुल्लिंग का प्रथमा विभक्ति एक वचन का ये रूप है। तो ये हमें बता देता है कि आपको उत्तर कौन सा मिलने वाला है। इसने बता दिया कि उत्तर पुल्लिंग का मिलेगा जिसमें प्रथमा विभक्ति एक वचन लगी होगी। तो चलिए हम गद्यांश पे पहुंचेंगे, जिसमें कि अब हम देखेंगे कि हमें पुल्लिंग वाला प्रथमा विभक्ति एक वचन का रूप कौन सा मिलने वाला है। तो भाई इसमें अजीज शब्द पुल्लिंग तो है लेकिन द्वितीय विभक्ति लगी है। दृष्टवा हमारी क्या हो गई, दृष्ट धातु हो गई, क्रिया हो गई, भाई इसमें हमारा कोई चकित होना क्या है, बोले चकित हुआ, ये आश्चर्य होना हो, हो गया। तो कहेंगे ऐसा पुल्लिंग वाला वो तो विशेषण शब्द बन गया ना उसका, चकित। तो कहेंगे चकित बन रहा था, बोले नहीं चकित तो हमारे प्रश्न में भी ही दिया हुआ है, तो यही उत्तर, उत्तर थोड़ी ना होगा। तो क्या बचा, कहेंगे स्वामी। स्वामी ने शब्द यानी नकारांत शब्दों को पढ़ें तो उसमें प्रथमा विभक्ति स्वामी एक पुल्लिंगवाची शब्द है, स्वामी शब्द कैसा है, पुल्लिंगवाची शब्द है, नकारांत शब्द है जिसमें प्रथमा विभक्ति एक वचन में स्वामी शब्द हमारा बनता है रूप। तो हम लिखेंगे स्वामी हमारा उत्तर बनेगा। ये हमें बताएगा कि भाई उत्तर हमें कैसा मिलना है। इसके लिए क्या याद करना पड़ेगा? आप कहोगे अरे इतनी सारी चीजें, ये इतनी सारी चीजें बिल्कुल सरल हैं, केवल एक बार ही तो याद करनी है। अभी छठवीं से याद कर लो, जब तक बारहवीं तक भी संस्कृत लोगे ना ये काम में आएंगी आपके, है ना। छठवीं से याद कर लो, समझ लो इनको कि इनका हमारा प्रयोग क्या है जीवन में, तो पता चल जाएगा। अजीजम दृष्ट्वा कह चकितः, कौन चकित हुआ? तो स्वामी चकित हुआ। स्वामी काम उद्घाटयति, अब काम देख लीजिए, काम शब्द कहाँ बनता है? कहेंगे स्त्रीलिंगवाची है। किम के शब्द रूप देखिए जरा, किम के स्त्रीलिंगवाची रूप देखिए, तो प्रथमा विभक्ति में बनता है का, के और काह, और द्वितीय विभक्ति में बनता है काम।
काम के और का, इस प्रकार से। तो काम कहाँ आया? स्त्रीलिंगवाची शब्दों में आया, द्वितीय विभक्ति एक वचन में। तो हमें जो उत्तर मिलेगा वो क्या होगा? स्त्रीलिंगवाची होगा जिसमें द्वितीय विभक्ति एक वचन का रूप लगा होगा। तो देख लेते हैं, उद्घाटयति क्रिया पे पहुंच जाते हैं अपन। उद्घाटयति तो क्या हो जाएगा? उद्घाटयति किसको कहेंगे? लघु पात्रम, ठीक है। या देखिए पहले लघु पात्रम हो गया, लेकिन और उसके पहले भी देखें कि क्या हुआ, बोले किसको? पेटिकाम। तो लघु पात्र तो भाई हमारा कैसा हो गया? अकारांत हो गया, लेकिन हमें चाहिए कौन सा? अगर उन्हें अकारांत का लघु पात्र लेना होता, ध्यान कीजिए, अगर उन्हें लघु दो जगह हमें मिल रहा है, कहेंगे उद्घाट्यति क्रिया दो जगह हो रही है, एक जगह हो रहा है पेटिका को खोलता है, एक जगह लघु पात्र को खोलता है। अब इसमें से उत्तर हमारा कौन सा होगा, पेटिका होगा या लघु पात्र होगा? तो प्रश्न कहेगा अगर हमारा कम लिखा हुआ होता, पुल्लिंग के अगर रूप देखें आप तो द्वितीय विभक्ति में रूप क्या बनते हैं? देखिए किम के ही रूप बता रहे हैं हम आपको, इससे सही उत्तर भाई सटीक उत्तर देना कैसे आप सीखें। ये किम हो गया, किम के पुल्लिंग के रूप क्या बनते हैं? प्रथमा विभक्ति में क्या बनता है? कह, कौ, के। द्वितीय विभक्ति में बनता है कम, कौ और कान, ठीक है। वहीं स्त्रीलिंग वाले क्या बनते हैं? प्रथमा विभक्ति में बनता है का, के, काह, और यहां भी बनता है हमारा काम, के, का। तो देखिए अगर उन्हें पुल्लिंग वाला रूप चाहिए होता, अगर आप कम लिखा हुआ होता कि जो व्यक्ति स्वामी है, कह या कहें स्वामी कम उद्घाटयति, स्वामी किसको उद्घाटित करता है, तब कम हमसे कहता कि पुल्लिंग का द्वितीय विभक्ति और एक वचन का रूप ढूंढना, तब हम पुल्लिंग वाला ढूंढते। तो लघु पात्र शब्द अकारांत शब्द हो रहा था, पात्र शब्द हालांकि कैसा हो जाता है हमारा पात्र, हमारा स्त्री वो नपुंसकलिंग हो जाता है। तो भाई या तो ये होता, और अगर नपुंसकलिंग पात्र के लिए लिखा हुआ होता तो नपुंसक नपुंसकलिंग के क्या बनते हैं प्रथमा द्वितीय में रूप? किम के कानी, किम के कानी। तो भाई या तो कम आता या फिर किम आता, हालांकि इसके लघु पात्र के लिए तो किम ही लगाते क्योंकि पात्र हमारा शब्द कैसा है, पात्र हमारा नपुंसकलिंग है, तो भाई इसके लिए तो किम आता। तो ना ही किम है ना कम है, काम लिखा हुआ है, अर्थात यहां से तो स्पष्ट ही हो रहा है कि जो शब्द आना चाहिए वो स्त्रीलिंगवाची होना चाहिए। तो लघु पात्र कैसा हो रहा है? अकारांत हो रहा है। तो अकारांत शब्द या तो कैसे होते हैं, या तो अकारांत शब्द या तो ज्यादातर पुल्लिंग होंगे या फिर नपुंसकलिंग होंगे। अपवाद है कि स्त्रीलिंग हो। अपवाद, अपवाद जैसे हमारा नाम <laughs> हमारा नाम अपवाद है, अकारांत है और स्त्रीलिंग है, नीलम। तो माँ क्या हो रहा है, <laughs> आ से अंत हो रहा है, अकारांत है लेकिन स्त्रीलिंग है, तो ये अपवाद हो गए। लेकिन हालांकि जितने भी आपको रूप दिखेंगे अकारांत, वो आपको कैसे देखेंगे, पुल्लिंग वाले ही मिलेंगे। तो लेकिन हमें स्त्रीलिंग का द्विवचन देखना है, तो पेटिका शब्द, पेटिका जो लिखा हुआ है ये आकारांत है, आकारांत है यानी ये स्त्रीलिंग है, इसमें द्वितीय विभक्ति भी लगी हुई है और एक वचन लगा हुआ है। अर्थात हम इस लघु पात्र को नहीं करेंगे, हम पेटिका को सही करेंगे, ठीक है ना। क्योंकि अगर पात्र होता, अगर इसको पुल्लिंग मानते तो कम आता, पात्र वैसे तो पुल्लिंग होता नहीं है और नपुंसकलिंग है तो किम आता, कम या किम आता है तो आया नहीं है, कम आया है तो पेटिका को सही करेंगे हम उत्तर, ठीक है। तो अब अब देखिए इसको वाक्य में भी बना सकते हैं, कैसे कि स्वामी काम उद्घाटयति, तो आप काम के स्थान पे पेटिका लिख दो और हो जाएगा स्वामी पेटिकाम उद्घाटयति, तो यही आपका पूर्ण वाक्य में भी बन जाता है, ठीक है ना। तो पद अगर आपको सही मिल जाए, सही विभक्ति वाला शब्द मिल जाए ना, तो उत्तर आपका चाहे एक पद में लिखना हो या वाक्य में लिखना हो, आप तुरंत बना सकते हो। आगे लिखा है लघु पात्र द्वयम कस्याम आसीत, यानी लघु पात्र दो, दो लघु पात्र, द्वयम शब्द किसके लिए आया, लघु पात्र। अब ये हमारे कैसे नपुंसकलिंग बन रहा है, ठीक है, पात्र हमारा कैसा है, नपुंसकलिंग शब्द। तो लघु पात्र द्वयम, दो छोटे छोटे पात्र, लघु का अर्थ छोटे, कस्याम। अब देखिए कस्याम शब्द फिर से समझिए, विभक्ति समझेंगे ना तब आपको पता चल जाएगा कि भाई बार बार हम कह रहे हैं, आज जब भी समय मिले तब किम के शब्द रूप याद करिएगा। देखिए अच्छा दो पा, पांच मिनट भी एक बार आप देखोगे ना आपको याद हो जाएगा। अर्थ भी हमने उसमें बताए हैं आपको, शब्द रूप याद करवाने के लिए केवल हमने रटवाए नहीं है, आपको अर्थ भी समझाए हैं। और बालक और बालिका के शब्द रूप याद कर, कर लिए तो आपको कितने सारे शब्द रूप याद हो जाएंगे आप समझ नहीं सकते हो। यह के याद हो जाएंगे, वह के याद हो जाएंगे, केवल बालक और बालिका के करने से यह के हो जाएंगे, वह के हो जाएंगे, किम के हो जाएंगे। और, और भी यह शब्द जो होता है जिससे जो, जिसका, जिसकी शब्द निकलता है, जिसमें जो बंदे ना हिंदी में, उनका याद हो जाएगा। बिल्कुल सरल है, एक बार बस प्रयास खुद करो और अर्थ समझ में आ जाएगा। भाई समझ में आने लगेंगी सारी चीजें तो भाषा अच्छी लगने लगेगी, विषय नहीं बन के हमारी भाषा बन जाएगी, हम इसको अपने प्रयोग में लाएंगे। लघु पात्र द्वयम कस्याम आशित, तो फिर से हम इस पर पहुंचे कि प्रश्नवाचक शब्द से पूछा भाई आए कहाँ से हो, तो स्त्रीलिंग के रूप देखेंगे किम के, ठीक है। प्रथमा द्वितीय हम ऐसे नंबर से लिख दे सात तक, ठीक है, ये प्रथमा, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी। किम शब्द स्त्रीलिंग के कैसे बनते हैं रूप? बोले प्रथमा विभक्ति बनता है का, के, का। फिर हमारा बनता है का, काम, के, का। ठीक है, कैसे याद हो गए हमें? क्योंकि हमें बालिका के याद थे। बालिका में से बाली हटा दो तो का बचा, बाली के में से बाली हटा दो तो के बचा, बालिका में से हमने बाली हटा दिया बचा का। लो कितनी देर लगी, ना के बराबर। फिर बालिकया तो बाली हटाया कया, काभ्याम, का भी, बालिका भी बनता है, बाली हटा दो का भी ही बन गया। ठीक है, यहाँ बन गया हमारा चतुर्थी विभक्ति में क्या बनता है, लता यही, बालिका यही, तो ये हो जाएगा कस्यई, काभ्याम, के काभ्य। ठीक है, यहाँ बन जाएगा हमारा कस्याह, काभ्याम और काभ्य। फिर यहाँ बन जाएगा फिर से कस्याह, ये पंचमी षष्ठी में एक जैसे बनते हैं, यहाँ बन जाएगा कयोह और यहाँ बन जाएगा कासाम। पुल्लिंग के लिए केशाम बनता है और स्त्रीलिंग के लिए कासाम बनता है। और यहाँ जब जैसे लता शब्द बालिका शब्द बनता है बालिकायाम, तो यहाँ बन जाता है कस्याम। तो भाई कहाँ आया? स्त्रीलिंग के सप्तमी विभक्ति में। कहाँ मिला हमें? स्त्रीलिंग में सप्तमी विभक्ति के एक वचन में मिला, ये हमें सप्तमी के एक वचन में मिला। इसने हमें बता दिया कि आपको जो उत्तर मिलने वाला है कि लघु पात्र द्वय किसमें थे, किसमें थे दो छोटे पात्र। अगर आपको आपने कहानी भी पढ़ी है ना, तब भी आप उस गद्यांश पे जाएंगे नहीं, तब भी आप उत्तर लिख पाएंगे। पूछे कैसे? अब आप कहेंगे छोटे दो पात्र किसमें थे। अब आपने आपने कस्याम शब्द को जान लिया तो आप कहेंगे जो सप्तमी विभक्ति है मैं पर का अर्थ बताती है, तो अर्थात इसका मतलब निकल रहा है कि किसमें, किसमें थे, किसमें थे, तो आप कहेंगे पेटी में थे। पेटी को क्या कहते हैं? पेटिका कहते हैं। अब पेटिका कैसा बन गया? आकारांत शब्द बालिका जैसा है। तो अब हमें क्या करना है, स्त्रीलिंगवाची सप्तमी एक सप्तमी एक सप्तमी के एक वचन का हमें विभक्ति का रूप लगा देना है। तो जैसे बालिका शब्द बन जाता है हमारा सप्तमी विभक्ति एक वचन में बालिका याम, तो पेटी भी बन जाएगा पेटिका याम, सप्तमी विभक्ति एक वचन लग जाएगा। तो आप चाहे उसको देखें या ना देखें, गद्यांश को देखें या ना देखें, आप स्वयं भी सही पद का उत्तर आप बना पाओगे, क्योंकि कस्याम में सप्तमी विभक्ति है तो फिर पेटिका में भी हम सप्तमी विभक्ति लगा देंगे, हमारा उत्तर बन जाएगा। ठीक है ना।
तो इस तरह से देखिए, चाहे फिर अपना इसमें से मिला लीजिए कि पेटिकाम लघु पात्र द्वयम आसीत, तो लिखा है पेटिका याम, कस्याम किसमें थे, बोले पेटिका में। नहीं भी देखा तब भी आप उत्तर बना दो इनको आप। हमें यही तो आपको सिखाना है कि आपको नकल की आदत ही ना रहे, रटने की आदत ही खत्म हो जाए। आगे लिखा है पात्रात, पात्र शब्द में पंचमी विभक्ति लगी है। पात्र हमारा नपुंसक लिंग। अब आप कहोगे भाई बालक बालका तो बनता है पंचमी विभक्ति में, पर पात्र क्यों बन रहा है? तो तृतीया से सप्तमी तक तो सब एक जैसे हैं, अकारांत चाहे पुल्लिंग हो या नपुंसक लिंग हो, एक जैसे बने हैं। तो पात्रात यानी पात्र से का निर्गच्छति, क्या निकलती है? अब अलग होने की बात हो रही है ना, इसलिए बात, इसलिए सप्तमी विभक्ति लग, पंचमी लगाई गई। अलग होने की क्रिया आती है जब एक स्थान से दूसरी चीज अलग हो रही हो तब हम पंचमी विभक्ति लगाते हैं। तो जो स्थिर रहती है, अलग होने की क्रिया भाई दो जगह पे होगी, एक जगह एक स्थान होगा और दूसरा कोई निकलने वाला होगा या अलग होने वाला होगा। तो अलग होने की क्रिया में जो स्थिर होता है उसमें पंचमी लगा दी जाती है, ठीक है ना। तो क्या पात्रात यानी पात्र से का यानी कौन निकलती है। अब का कहाँ से आता है बताइए, अभी हमने पढ़ा था का के का, तो प्रथमा विभक्ति का एक वचन का रूप है कि नहीं, कहाँ पे स्त्रीलिंग में मिला कि नहीं मिला? तो हमें जो उत्तर मिलना है वो स्त्रीलिंग वाची होगा और उसमें प्रथमा विभक्ति एक वचन लगी होगी। और नहीं आपको पता है तो आप स्वयं से भी बताओगे कि पात्र से कौन निकलती है, आप कहोगे मधुमक्खी निकलती है। तो मधुमक्खी को क्या कहते हैं, मधुमक्षिका, मधुमक्षिका कहते हैं। तो भाई हम संस्कृत में इसको कैसे लिखेंगे प्रथमा विभक्ति एक वचन में? बोले कुछ नहीं करो, जैसा का तैसा लिख दो। क्यों? आकारांत शब्द जो भी होते हैं, बालिका, लता, माला, राधा, सीता, मधुमक्षिका, शिक्षा, विद्या, बड़े आ की मात्रा से जो भी स्त्रीलिंग शब्द हो रहे हैं उनमें उनके प्रथमा विभक्ति एक वचन में उनका जैसा का तैसा रूप रख दिया जाता है, कोई परिवर्तन नहीं किया जाता है। तो ये हो गया मधुमक्षिका। पात्रात का निर्गच्छति, पात्र से क्या निकलती है? बोले मधुमक्खी निकलती है, मधुमक्षिका हमने उत्तर लिख दिया। अब देख लीजिए यहाँ पे भी हम पढ़ लेंगे, एका मधुमक्षिका निर्गच्छति, कौन निकलती है? बोले मधुमक्षिका। ये हो गया स्त्रीलिंगवाची। क्रिया से कर्ता को ढूंढेंगे ना, कौन निर्गच्छति, निकलने की क्रिया कौन कर रही थी? मधुमक्षिका। तो ये हमारा सही उत्तर बन जाएगा, ठीक है ना। इसलिए याद कीजिए शब्द रूप, किम के शब्द रूप याद कीजिए, अकारांत की कीजिए, आकारांत की कीजिए, और फिर इकारांत पे भी पहुंचना। हमने तो सबके जितने भी शब्द रूप बनाए हैं ना, सेवेंथ क्लास में हमने ढेरों बनाए, नाइन्थ क्लास में बहुत सारे बनाए हैं। इसीलिए बनाए हैं कि जिससे कि आप अगर एक दूसरे से आप हम हमने याद करने का तरीका भी बताया कि आप इसका याद करो तो देखो इससे यहाँ पे हमें ये परिवर्तन मिल रहा है और हमारा शब्द रूप याद हो जाएगा, एक दूसरे से लिंक करके याद करवाए हैं।
दूसरा प्रश्न देख लेते हैं, पूर्ण वाक्य उत्तर, यानी पूर्ण वाक्य के द्वारा उत्तर देना है। लिखा है अन्या मधुमक्षिका किम करोति, अन्य दूसरी मधुमक्खी क्या करती है बताइए। तो कहेंगे अन्या, यहाँ से देख लीजिए, अन्या मक्षिका निर्गच्छति, पहले तो निकलती है, वो करती क्या है, सह ललाटे दशति। अब यहाँ पे वैसे सा आना चाहिए कि वह ललाट पर उसको दशती है, क्योंकि मधुमक्खी की बात हो रही है ना, मधुमक्खी यहाँ पे कौन है, स्त्रीलिंग है, ठीक है। लो अब तो हो जाएगा स, यहाँ यहाँ पे सा होना चाहिए क्योंकि मधुमक्षिका कैसी स्त्रीलिंग है, ठीक है ना। सा ललाटे दशति, तो यहाँ पे हम कहेंगे वो क्या करती है, तो कहेंगे अन्य मधुमक्षिका ललाटे दशति, अन्य जो मधुमक्खी है ललाट पर काट लेती है। तदा स्वामी किम करोति, तब स्वामी क्या करता है, तो कहेंगे तदा स्वामी अत्युच्चई चीत करोति, अति उच्चई शब्द से मिलकर बना है, यानी बहुत जोर से चीत करोति, तो यहाँ पे लिखा है। इसके बाद क्या होता है, पीड़ितः स अत्युच्चई चीत करोति, कि वह अति उच्चई बहुत जोर से चिल्लाता है। अच्छा, क्योंकि अब ये पूर्ण वाक्य में है तो हम फिर हमें एक पद देखने की जरूरत नहीं, हम उस वाक्य पे पहुंचेंगे कि जहां पे इसका सही उत्तर निकल रहा हो। अब भाष्य कार्य में देख लीजिए कि नीचैः इति विलोम पदम किम, नीचैः शब्द का विलोम पद यहाँ पे क्या आया है, उच्चैः, है ना। विस्मितः, विस्मित आश्चर्यचकित, इति पद से पर्याय पद लिखो। विस्मित का अर्थ क्या होता है, आश्चर्यचकित होना, तो चकित होना, चकित आश्चर्यचकित, तो विस्मित शब्द का ये पर्याय बन गया। तो हमने पद में से ही ढूंढना है, आपको वो गद्यांश दिया है उसी में से ही देखना है कि विस्मित का यहाँ पे बताइए पर्याय शब्द क्या बनना है, तो चकित बनना है, तो सही उत्तर बन जाएगा। नीचे का उल्टा विपरीतार्थक शब्द पर्याय विपर, विपर्याय लिखा हुआ हो विलोम होता है, विपरीतार्थक विलोम पद, और विलोम तो विलोम होता ही, इन सब का अर्थ होता है कि उल्टा, उसका उल्टा अर्थ बताने वाला शब्द। और पर्याय समानार्थक शब्द, ठीक है, एक जगह ऐसे भी लिखा जाता है कि विस्मितः इति पदस्य अर्थम किम अस्ति, यहाँ पे कि ये इस शब्द का क्या अर्थ आया है, तो आप उसका सही अर्थ, मतलब इसका मतलब है कि इसका ही समान अर्थ वाला शब्द आपको लिखना है, तो चकित आया है। चलिए आगे प्रश्न है, यथा निर्देश यथा निर्देशम रिक्त स्थानानि पूरयत, जैसे निर्देश दिया है वैसे रिक्त स्थानों को पूर्ण करना है। जैसे यथा, जैसे एकम लघु पात्रम, तो पेटिका के साथ क्या आएगा और सेवक के साथ क्या आएगा, पेटिका आकारांत है तो एक शब्द आएगा एका, और सेवकः आ जाएगा एकः, ठीक है। तो जैसे एकम लघु पात्रम तो एका पेटिका एकः सेवकः, ठीक है। मधुमक्षिका निर्गच्छति, और इसका जहां पे सामने प्रयोग किया गया वो क्या लिखा है, मधुमक्षिका निर्गच्छन्ति।
कि मधुमक्षिका निर्गच्छति, मधुमक्खी निकलती है। अब जहां पे मधुमक्षिका प्रथम पुरुष एक वचन की कर्ता बन रही थी तो क्रिया भी हमारी प्रथम पुरुष एक वचन की आई, लेकिन यहाँ पे मधुमक्षिका बहुवचन में पहुंची गई, मधुमक्षिका यानी मधुमक्खियां निर्गच्छति निकलती हैं, तो इसके साथ में क्रिया कौन सी आ गई? तीतः अंति, हमारी बहुवचन की क्रिया आ गई कि नहीं? तो यहाँ पे भी हमें ऐसे ही लिखना है, लिखा है सा दशति सह उद्घाटयति, सा दशति वह दशती है, काटती है, तो यहाँ पे हमें क्या करना है, उसके बहुवचन को, तो सा का भी बहुवचन बना देंगे, दशति का भी बहुवचन बना देंगे, तो सा हो जाएगा ताह, सा ते ताह। कहाँ से? तथ के शब्द रूप उठाइए, याद अपने पहले पाठ में तथ के से ही शुरुआत की है, तथ के शब्द रूपों से, तो क्या कहेंगे? सा ते ताह, सा का बहुवचन बनेगा ताह, और दशति हो जाएगा दशंती। सह उद्घाटयति, अब ये सा वह किसको बता रहा है? स्त्रीलिंग को, तो स्त्रीलिंग के प्रथमा विभक्ति का रूप था, तो प्रथमा से हम एक वचन से बहुवचन में पहुंच गए, लेकिन ये पुल्लिंग का सह है, सह का अर्थ क्या हो रहा है? वह, तो वह प्रथमा विभक्ति एक वचन है, तो यहाँ पे प्रथमा विभक्ति बहुवचन हो जाएगा ते, सह तौ ते, सह उद्घाटयति, तो ये हो जाएगा ते उद्घाटयन्ति, क्योंकि ती आता है एक वचन के लिए, अंति आती है बहुवचन के लिए क्रिया। ठीक है, आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है लंग लकारे परिवर्तित। अब लकार में परिवर्तन करना है, आपके सामने जो वाक्य दिया हुआ है उसको लकार परिवर्तन करना। लकार को का मतलब क्या होता है? काल को परिवर्तित करना। काल कैसे परिवर्तित होता है? जैसे हमने कहा मैं विद्यालय जाता हूं, ध्यान कीजिएगा, मैं विद्यालय जाता हूं। देखिए परिवर्तन कैसे होता है, जैसे हमने कहा मैं, मैं विद्यालय जाता हूं। अब देखिए फिर से अभी हमने इसको भूतकाल में बनाई, यानी बीते हुए समय के लिए इसका वाक्य, मैं विद्यालय गया था, मैं विद्यालय जाऊंगा, मुझे लोट लकार में बना देते हैं, मैं विद्यालय जाऊं, ये अनुज्ञा हो गई, मुझे विद्यालय जाना चाहिए।
ठीक है, अब देखिए यहाँ मैं, मुझे, ये और विद्यालय, इनमें कोई परिवर्तन हुआ नहीं। कर्ता करता रहा, कर्म कर्म रहा, लेकिन परिवर्तन जो हुआ वो कहाँ हुआ? क्रिया में। अर्थात क्रिया का ही रूप बदलने से एक बात वर्तमान की हो गई, एक एक क्रिया कब की हो गई? भूतकाल की हो गई, वही बात अब भविष्य की हो गई है, वही बात आज्ञा वाली हो गई है, वही मेरे लिए चाहिए का अर्थ बता रही है। तो परिवर्तन कहाँ हो रहा है? क्रिया में। तो जब भी लकार परिवर्तन आए तो आप क्या करना है, आपको सिर्फ क्रिया को बदल देना है। तो यहाँ पे स्वामी चकितः, इसको कुछ मत बदलो, बस आप भवती से, भवती जो हमारी वर्तमान काल की क्रिया है इसको देख लीजिए कि इसमें कौन सा पुरुष वचन लगा हुआ है, ये किस पुरुष वचन की है, वही सीधे उस काल में परिवर्तित कर दो जिसमें वो कह रहे हैं आपसे करने के लिए। तो वर्तमान काल की क्रिया है तीतः अंति, ती कहाँ लगाया जाता है? वर्तमान काल में, यानी लट लकार में। तो यहाँ हम वर्तमान काल को क्या लिख देंगे? लट लकार में। देखिए हम वर्तमान काल ही कहते रहेंगे तो लट लकार कभी याद नहीं होगा हमें। तो ये जो क्रिया है वो लट लकार की है, जिसमें कि प्रथम पुरुष और एक वचन का रूप लगा हुआ है। समझ गए? अब हमें क्या करना है, इसको लंग लकार में प्रयोग बदलना है। तो लंग लकार में भी हम इसका पुरुष वचन नहीं बदलेंगे। क्यों नहीं बदलेंगे? क्योंकि कर्ता तो वही है ना, है ना, जो क्रिया होती है वो तो कर्ता के अनुसार चलती है, तो कर्ता थोड़ी ना बदल रहा है, तो हम पुरुष वचन नहीं बदलेंगे क्योंकि हमारा कर्ता जैसा का तैसा रहने वाला है। ऐसा नहीं है कि आ, अभी जो काम कर रहा था यहाँ पे स्वामी चकित भवती, स्वामी चकित होता है, ऐसा नहीं कि भूतकाल में हो गए वे स्वामी दो चार हो गए थे, ऐसा नहीं है। ऐसा नहीं था कि स्वामी के बदले और कोई चकित हो गया था, नहीं, वही है, बस काम करने का समय परिवर्तित हुआ। समय परिवर्तित होने पे हम क्रिया में परिवर्तन करते हैं और क्रिया में परिवर्तन करेंगे तो क्रिया में किसको परिवर्तित करेंगे? उसके प्रत्यय को, ना कि उसके पुरुष वचन को। पुरुष वचन नहीं बदलेंगे। तो कौन सा पुरुष है? कहेंगे स्वामी प्रथम पुरुष एक वचन है, इसीलिए तो एक प्रथम पुरुष एक वचन की क्रिया आई है। तो हमें लंग लकार के भी प्रथम पुरुष एक वचन का इसमें प्रत्यय लगा देना है। तो मूल धातु क्या होती है? भू धातु होती है। भू का अर्थ होता है होना, और भू के जो अर्थ बनते हैं वो भव के अनुसार बनते हैं। जो तीतः अंति तिगंत प्रत्यय जोड़े जाते हैं वो भव में जोड़ते हैं, ना कि भू में। भूति भूतः नहीं कहते हैं, भवती भवतः भवंती कहते हैं। तो ये भव धातु हो गई। अब जो प्रत्यय है वो भव में जोड़ना है। लंग लकार के प्रत्यय क्या होते हैं? प्रथम पुरुष बताइए क्या होते हैं? त, ताम, न, अह, तम, त और अम, आओ, आम, यही होते हैं। तो प्रथम पुरुष एक वचन में क्या जोड़ा जाता है? त। और भूतकाल बनाने के लिए सबसे पहले क्रिया में अ लगा देते हैं और हमारा क्रिया लकार परिवर्तन हो गया। स्वामी चकितः अभवत। अब देखिए यहाँ पे अर्थ निकल रहा था कि स्वामी चकित होता है या स्वामी चकित हो रहा है, लेकिन यहाँ हुआ कि स्वामी चकित हुआ, स्वामी आश्चर्यचकित हुआ।
ठीक है, आश्चर्य में आश्चर्य हुआ उसको। अब आगे देखिए, सह उच्चई वदति, फिर से हमें क्या करना है, सह और उच्चई को नहीं छूना है। अब हमें वद धातु ले लेनी है। वद धातु में अ लगा देंगे क्योंकि हम लंग लकार में परिवर्तित कर रहे हैं। और फिर से देखिए जो ती लगा हुआ है वो ता में बदल जाएगा, क्योंकि ती कहाँ आता है, प्रथम पुरुष एक वचन में, और लंग लकार में प्रथम पुरुष एक वचन में त हमारा प्रत्यय लगा दिया जाता है। इसी को भविष्य में करना होता तो हम श्यति लगा देते क्रिया में, वदिष्यति कह देते हम इसको। ठीक है, भूतकाल था तो इसलिए अवदत कह दिया गया। ठीक है ना। चलिए, लोट लकार में परिवर्तन करना होता तो देखिए इसी क्रिया को देखिए कितनी तरह से बदल सकते हैं। वदति, इसमें कौन सा लकार है, प्रथम पुरुष एक वचन। अब हर एक लकार में परिवर्तन कर लीजिए इस क्रिया का, तो कैसे होगा, लट लकार में वदति, लंग लकार में अवदत। भविष्य काल में क्या हो जाएगा, श्यति श्यतः श्यंती लगा दिया जाता है तो वदिष्यति। लोट लकार में क्या बन जाएगा, वदतु, और विधिलिंग लकार में हो जाएगा वदेत। अर्थ क्या निकलेगा, कहेंगे कहता है, कहा था, कहेगा, कहो या कहना चाहिए, बोलना चाहिए। बोलता है, है ना, बोलता है। अब वो कहेगा बोला था, बोलना चाहिए, बोलेगा, बोलो या बोल बोलना चाहिए। ये विधिलिंग लकार की क्रिया। तो यहाँ से भाई क्रिया को परिवर्तित करके हम सीधा अपने लकार को, उस वाक्य को के समय को बदल देते हैं। अब यहाँ पे दूसरा प्रश्न है हमारा लिट लकारे परिवर्तित, यानी लिट लकार में परिवर्तन आप कीजिए। स्वामी चीत्कारम करोति, क्री धातु के शब्द रूप धातु रूपों को याद कीजिए क्योंकि इसमें सबसे ज्यादा परिवर्तन होता है। क्री धातु जब हमारी भविष्य काल में रूप बनाती है तो क्री की जगह कर बन जाता है, फिर इसमें हम अपने श्यति श्यतः श्यंती लगा देते हैं। और इस र में भी ये जो क्री है ना, री, र अर में परिवर्तित हो जाती है तो क्री बन जाता है कर और रा होता है आधा, तो इसमें श्यति श्यतः श्यंती लगाने के पहले रा में छोटी की मात्रा लगा दी जाती है। तो क्या बनते हैं, करिष्यति, करिष्यतः करिष्यन्ति, करिष्यसि, करिष्यथः करिष्यत, करिष्यामि, करिष्यावः, करिष्यामः, इस प्रकार से रूप बन जाते हैं। तो यहाँ पे ती लगा हुआ है तो यहाँ पे भी ती आएगा क्योंकि ये तो समान ही चलते हैं, इनमें प्रत्यय ज्यादा बदलते नहीं है। आगे स्या लगा दिया जाता है और क्री धातु को कर बना दिया। यहाँ बना करोति, यहाँ हो गया करिष्यति, भवति भविष्यति, ददाति दास्यति, ठीक है, दा धातु दास्यति। तो दा धातु को थोड़ा देखना है आपको और क्री धातु को देख लीजिएगा। बाकी सब में कुछ हमने परिवर्तन किया नहीं किया क्योंकि करना ही नहीं था, बाकी चीजें थोड़ी ना बदल देंगी। स्वामी चीत्कारम करिष्यति यानी स्वामी चीत्कार करेगा। सह चकिता भविष्यति, वह चकित होगा। सह तस्मै पूर्णम धनम दास्यति, वह उसको पूरा धन देगा। तो इस प्रकार से लीजिए ये हो गए आपके लकार परिवर्तन। कुछ कोई समस्या आई, धातु रूप याद कर लीजिए, शब्द रूप याद कर लीजिए, संस्कृत आ गई, कोई समस्या ही नहीं है।
आगे देखते हैं मंजूषा तह, मंजूषा से। अब तह कहीं पे लगा हुआ हो समझ जाना, उसमें मैं से का अर्थ निकालना है, वो भी पंचमी वाला से, से यानी अलग होने वाला से, यानी मंजूषा से उचित क्रिया पद को चुन करके, चित्वा लिखा हुआ है, चुन करके वाक्य पूर्तिम कुरुत, वाक्य को पूर्ण कीजिए। प्रार्थयति यानी प्रार्थना करता है, परिभ्रमति चारों ओर घूमता है, भ्रम यानी घूमना, परि यानी चारों ओर, चारों ओर घूमता है, पश्यति देखता है, प्राप्नोति प्राप्त करता है, प्राप्स्यति प्राप्त करेगा, प्राप्स्यति, प्राप्स्यति स्यति की बात आ गई यानी प्राप्त करेगा, मिलति मिलता है, निर्गच्छति निकलती है, पृच्छति यानी पूछता है। केवल यहीं पे एक प्राप्त धातु में प्राप्स्यति आया है, ये भविष्यकाल की आई है, बाकी तो सब अपनी कौन सी है, सारी वर्तमान काल की क्रियाएं आई हैं। अब आगे देख लेते हैं। एतत् श्रुत्वा ऐसा सुनकर, अजीजः वस्तुद्वयम आनेतुम, ऐसा सुनकर, यह सुनकर अजीज दो वस्तुएं आने तुम लेने की, लाने के लिए क्या करता है, निकलता है। तो क्या कहेंगे, निर्गच्छति निकलता है। एतत् श्रुत्वा अजीजः वस्तुद्वयम आनेतुम निर्गच्छति। तो सबसे पहले हम इस क्रिया को लगा देंगे। चलिए लिखते जाते हैं साथ साथ में, जिससे अर्थ आपका स्पष्ट होता जाएगा। निर्गच्छति यानी निकलता है। सह इतस्ततः, वह इधर उधर। तो इतस्ततः शब्द किससे मिलकर बना है, इतः और ततः, इन दो शब्दों से मिलकर बना है। यहाँ पर हमारी एक विसर्ग की सत्व संधि होती है, उसका नियम लगा है, जिसमें कि विसर्ग के बाद में त या था लिखा हुआ हो तो विसर्ग सा में परिवर्तित हो जाता है। तो ये बन गया इतस्ततः। इसका अर्थ होता है इधर, ततः का अर्थ होता है उधर, ठीक है, इधर उधर, वह इधर उधर, ये भी आ जाए, ये चला गया। चलिए, वह इधर उधर क्या करता है, इधर उधर क्या करता है, प्रार्थयति प्रार्थना करता है, परिभ्रमति घूमता है या देखता है, प्राप्नोति प्राप्स्यति या क्या आएगा, तो कहेगा वह इधर उधर घूमता है। तो हम यहां लिखेंगे परिभ्रमति, वह इधर उधर घूमता है। जनान लोगों को क्या करता है, पृच्छति लोगों को पूछता है, तो यहां कहेंगे पृच्छति लोगों से पूछता है। आकाशम आकाश को क्या करता है, पश्यति, आकाश को तो देखेगा ही ना, तो यह हो जाएगा पश्यति, आकाश को देखता है। धराम धरा से क्या करता है, प्रार्थना करता है, तो यहाँ हो जाएगा प्रार्थयति, यानी धरती से प्रार्थना करता है। परम लेकिन सफलता नैव, सफलता को नहीं क्या करता है, प्राप्नोति प्राप्त नहीं करता है, लेकिन सफलता को प्राप्त नहीं कर पाता है।
आगे कहें कि चिंत्यति सोचता है कि परिश्रम का धन, परिश्रमस्य धनम यानी परिश्रम के धन को सह नैव नहीं प्राप्त करेगा, नहीं प्राप्त कर पाएगा, तो प्राप्स्यति। वो सोच लेता है कि अब उसको सह चिंत्यति, वो सोच लेता है कि परिश्रम का धन, परिश्रम से धनम सह नैव प्राप्स्यति कुत्रचित एका वृद्धा मिलति। तो क्या होता है, कुत्रचित तभी कहीं से एक वृद्धा उसको मिलती है। तो ये आपका पूरा देखिए क्रियाएं हैं, क्रियाओं को लगाना। देखिए सब जगह क्या हो रहा है कि अजीज के लिए क्रिया आई है तो अजीज कैसा है, प्रथम पुरुष का है, एक वचन है, क्योंकि मैं नहीं है, तुम नहीं है, तो सारे कौन से होते हैं अजीज, कोई भी शब्द हो वो प्रथम पुरुष में चला जाता है। तो सारी क्रियाएं उसी के लिए आ रही थी कि उसने काम क्या क्या किए, तो सब में देखिए ती ती लगा दिया गया, ठीक है ना। तो सारे वर्तमान काल की बातें ये आ गई। चले आगे देख लेते हैं। यथा निर्देश हम लकार परिवर्तन कृत्वा वाक्यानि पुनः लिखत। निर्देश के अनुसार लकार का परिवर्तन करके वाक्यों को पुनः लिखना है। तो हमने अभी आपको बता दिया है कि लकार परिवर्तन किस प्रकार करना है कि केवल क्रियाओं को बदल देना है। जैसे लिखा है अहम तुभ्यम सर्वम धनम दास्यामि, दास्यामि की क्रिया स्या लगा हुआ है, लिट लकार की है, आमी लगा हुआ है, तो समझ जाइए कि आमी है यानी उत्तम पुरुष की क्रिया है, उत्तम पुरुष एक वचन लगा हुआ है, उत्तम नहीं होता है उत्तम होता है, यानी उत्तम पुरुष और एक वचन की क्रिया है लट लकार। अब इसको लट लकार में बदलना है तो क्या हो जाएगा, स्या हटा दो तो ददामी हमारी रूप बन जाएगा, आमी आवह आमा लगा जाता है, तो दास्यामी की जगह ददामी बन गया। दा धातु उत्तम पुरुष एक वचन में लट लकार में हमने बना दी। पश्यति में क्या लगा हुआ है, इसमें भी प्रथम पुरुष एक वचन, इसमें प्रथम पुरुष एक वचन है, इसको भूतकाल में बदलना है तो ती की जगह पे त आ जाएगा, और धातु में क्योंकि लंग लकार में बदल रहे हैं तो आ लगा देंगे तो अपश्यत हो जाएगा, पश्यति के स्थान पे लकार परिवर्तित हो गया। आनयति, आनयति लिखा हुआ है, अब क्या लिख के रहे हैं, लोट लकार में बनाओ, तो त्वम के बोले यहाँ पे क्या लिखा है, रुकिए यहाँ पे ये थोड़ा सा ये त्वम लिखा है ना, तो यहाँ पे सी नहीं आएगा सी आएगा, ठीक कर लीजिए इसको। त्वम वस्तु द्वयम आनयसी, तुम दो वस्तुएं लाते हो, ठीक है। कि अब इसको परिवर्तन किसमें करना है, लोट लकार में करना है, तो लोट लकार में क्योंकि ये सी लगा है, ये मध्यम पुरुष एक वचन का है, तो क्रिया जब लोट लकार में बनेगी तो मध्यम पुरुष एक वचन में क्रिया में कुछ नहीं करते हैं, उसको जैसा का तैसा लिख देते हैं, उसका हलंत हट जाता है, अ जुड़ जाता है, बस। तो ये हो गया आनय।
ठीक है, इसको इसलिए हमने देखिए ये हमने सी इसलिए परिवर्तित किया यहाँ पे ती के स्थान पे, क्योंकि ये क्या लिखा था, त्वम लिखा हुआ है, है ना, त्वम है तो ये त्वम के साथ में कभी ती तह अंति नहीं आता है, क्योंकि त्वम मध्यम पुरुष का होता है तो उसके साथ में क्रिया मध्यम पुरुष की आती है। कि अजीज तो संबोधन हो गया, कहा तुम दो वस्तुएं लेके आओ, तो तुम शब्द है ना, उसके साथ में मध्यम पुरुष की एक वचन की क्रिया आएगी, तो यहाँ पे मध्यम पुरुष लोट लकार में आना ही बन जाएगा, सरल है, कोई दिक्कत नहीं है। केवल तभी देखिए, और ये चीजें कर कैसे सकते हो कोई भी परिवर्तन, जब क्रियाएं याद होंगी, धातु रूप याद होंगे। ठीक है, अभवत हो गया, लिट लकार में बताओ तो भव धातु में स्य लग जाएगा और त की जगह पे क्या करना है, लिट लकार में परिवर्तन करना है। अब त कहाँ आता है, प्रथम पुरुष एक वचन में, तो क्रिया भी हमारी भविष्य काल वाली क्या बनेगी, श्यति श्यतः श्यंती, तो एक वचन की श्यति लगा दिया इसमें, भविष्यति। ठीक है, ऐसे ही लिखा है आसीत, अब अ और त, त हमें क्या बताता है कि ये किसका है, लंग लकार का है, भूतकाल में। भूतकाल में क्या बना हुआ है ये, प्रथम पुरुष और एक वचन में त लगाया जाता है, त ताम न आधा त। ठीक है, तो क्या करना है, उसको लट लकार के प्रथम पुरुष एक वचन में बनाना है। तो लट लकार में प्रथम पुरुष एक वचन की क्रिया क्या कहती है, ती तह अंति, तो अस, आस, अस धातु में आसित की जगह अस्ति बन जाएगा। ठीक है, ये अस धातु से अस का अर्थ भी होना होता है होना, अस धातु का अर्थ क्या होता है होना, भू धातु का अर्थ भी होता है होना, भू धातु का भी अर्थ क्या होता है होना। ठीक है, इन इसमें ही तीतः अंति लग जाता है तो अस्ति स्तः संति हो जाता है। ऐसे ही त ताम न लगा दिया जाता है भूतकाल में बदलने के लिए तो आसीत आस्ताम हो जाता है, आसन हो जाता है। ठीक है, तो ये आपके लिए लकार परिवर्तन हो गए। धातु रूप याद है तो लकार हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। आपने जैसे बोला ना कि प्रथम पुरुष एक वचन, तो याद होगा तो पता हो, बता दोगे हाँ लट लकार में तीतः अंति प्रथम पुरुष एक वचन में लगाया जाता है, आमी आवा आमा उत्तम पुरुष के लिए लगाया जाता है, सीथ था हमारा मध्यम पुरुष के लिए लगाया जाता है, तो फिर समस्या नहीं आएगी, है ना। तो इस तरह से ये टेस्ट पेपर हमारा पूरा हो जाता है और हमारा Magnet Brains हिंदी चैनल भी शुरू हो चुका है। तो जो भी आपके आसपास बच्चे रहते हों जो हिंदी मीडियम में पढ़ते हों, स्टेट बोर्ड की पढ़ाई कर रहे हों, तो उनको बोलिए तो वो आराम से भी, वो भी बच्चे अपनी पढ़ाई अच्छे से Magnet Brains चैनल पे कर सकते हैं। अच्छी फैकल्टीज़ हैं, सारी अच्छे वीडियोस मिल जाते हैं और वेबसाइट का यूज़ कीजिए वीडियोस को ढूंढने में तो ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि वेबसाइट या ऐप पे होता क्या है कि सारी चीज़ें सिस्टमेटिक आपको अरेंज होके मिल जाती हैं। यूट्यूब पे कई प्लेलिस्ट खोलोगे देखोगे तब परेशानी हो जाती है, बच्चे फिर छोड़ देते हैं देखना। ऐप पे चले जाइए, कोई चार्ज तो देना नहीं रजिस्टर करने के लिए आपको कि वेबसाइट पे रजिस्टर करना है तो हम आपको आपको पैसे देना है, वो फ्री कर, कर लो, ऐप डाउनलोड कर लो, फ्री में मिल जाएंगी सारी चीज़ें, कोई पैसे देना नहीं है, फ्री में पढ़ो आराम से, है ना। तो अच्छा, वेबसाइट में क्या सारी चीज़ें ऐसे मिल जाएंगी, जैसे class 6 आपने क्लिक किया ना तो 6 क्लास से जुड़ी हुई सारी चीज़ें आपके सामने आ जाएंगी।
तो इस तरह से भाई जब सारी चीज़ें फ्री अवेलेबल हैं तो क्यों कहीं पैसे लगाना, उन पैसों को इकट्ठा करो और कुछ चीज़ें ले लेना उसकी, है ना, उसको और कहीं उपयोग कर लेना अपना। पढ़ाई तो क्या पढ़ाई पैसे में करके की तो क्या की। ठीक है, चलिए मिलते हैं Next Video में अपने अगले पार्ट को। आखिरी पार्ट रह गया है पंचदश पाठ हमारा, तो उसको मातुल चंद्र को पूरा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।